देखो पूरा अख़वार मार काट और हत्या की खबरों से भरा फड़ा है क्या हो गया है हमारे शाहे को आज कल लोगों के हाथों यह तो खंजर होता या पिस्तौल एक बार फड़ा के तो उड़ा दिया तुम तो शादी में जा रही हो मगर जेवर भी नहीं पहने अब तो उपरवाला ही कोई रास्ता निकालेगा एक बीयर दे रहे अरे कल रात की बीयर उत्री नहीं तुम और लेने आगए अरे तुम तो बीयर से मुझ दो रहे हो अरे कौन हो भाई तुम शीवा अरे क्या ये दुकान लागा के रखा इदर शार्प लेड इडली ला चटनी सामबर माइनस बीना चटनी सामबर के हलक से कैसे उत्रेगी तेखते जा इडली का मटर कर दिया पहले धार की बीयर प्रावा एडली रस्समी इडली सामा एडली मसारा एडली इन इडली हो के बहारे में सुना था ये बीयर इडली का कॉम्बिनेशन नए बेरे भाइउ किस ग्रह से आयो तुमारा नाम क्या है घुका दिल और मैं बहुत बढ़ा अत्रंग ङूँँओ और आम्रस के साथ करेले का जूस शेव शम्मु को हिचकी आ रही है पानी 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 कौन पीता है तोड़ा नीज है निकल निकल पॉदल नीज को जिलना यह पकड़ा नहीं सुनों है पंचु एलिटी में हम पुलिस की स्पीड देख रहे हो ना लोग का मका कहते हम देर से प रहे है गैरेंटी चाहिए इस क्रिमिनल को वारंट के बिना ये परमानंद कभी नहीं आता ये ले पढ़ ले पढ़ सके तो सर मेरे साथ थाने चलिए और इस पंक्चुल परमानंद की इज़त रख लीजिए क्या कर रहे हो अंडररेस करना देखा आसानी से मान गया ना बोतल ने फेक रहा था क्यों मुझे फॉरन पता चल जाता है चील की नजरे है मेरी और दिमाग कवे का है ये मत सोचना मैं डर जाऊंगा अभी गेट खोल कर तेरी जम कर पिटाई कर पिशता हो अभी गेट को क्य अच्छे खित्बत कर रहा कानुन की सर एफाय लिखने के बाद हम उससे चोड़नी सकते उसे चोड़ो इस आदमी को उसके अंदर डालो ना आदमी बदल सकते हैं मगर नाम कैसे बदले सर इसका नाम क्या है शिवा की बेल हो गई अब शंभू को अंदर डालो इतनी जल्दी किवार के से आगे शुबाह अंदर किष्वार को बार याज़ इस आप नोट का कमा ले रहे अचा इसली माल का मिलें ड़क प्रआदर कांटर कांचा यह उसका कोड़ने में हैे अचा कोई आड़न ऐफ उसकर उगरी मिलेगी शोक्री एमिरेका थंदा है होलसेल थंदा बेद जैनरल से इन सारे धंदेओं का दौन हैं नकर आप यह सारी बाते क्यू पूछ रहा है तुको बेना पूझे टोटी की तरह पटर पटर बोल रहा है ध्री में शो देख लिया कर दो कर दो कर दो किसका प्रिफ कैसे है इसमें तीस लाक रुपए है तेरा प्रिफ कैसे थाने में आकर पेपर साइन करके ले जाना चलो जाओ यहां से अमाशा होना है क्या सर नमस्कार अले यह बता कौन है तू आप लोग लुट पाट करेंगे तो हम लोगा तो दंदा चौपट हो जागा ना सब चल रास्ता छोड़ अलो जवाब दिये भीना तो आप जा नहीं सकते यहां से यह चड़ा दे जीप तरिष्टो आप तरिष्टो स्टिरो यहाँ पना वजए यहाँ और अजए वहाँ बाल अभी अभी खुट क्या लग्ताव अपस हम नद्याएगा भाल पसलो यह और लुट कर आसरा कि भुट को जो यह गोजको थांव लुट कि अपस, क्यू भाल ग्हा ग्हाल वह, भाल क्वset moką, यह, प्यूट में उनूट हाँ! वाँ! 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 शोड़ उसे! तेरे जैसे लुच्य मवाली की हिम्मत कैसे हुई पुलिस वाले पहात उठाने की! भॉल! तु इसको पुलिस वाला बोल रहा है? डीडी राठोल! तु डीडी राठोर है के दरिंदा राठोर है? बारासर रुबे की वर्दी पाइना की पुलिस वाला बना दिया हा? यह ठुल्ला खुल्ले हम पब्लिक को लूट रहा है! चलो अरेस्ट करो इसको! तेरे जैसा गुंडा मुझे सिखाएगा किसको अरेस्ट करना है? बम-बम भोले, बम-बम भोले, बैमानों की बोल खोले, समाज के दुष्मनों का सर फोडे! नाम है शिवा, डेप्यूटी कमिश्टर ऑफ पुलिस, सेंट्रल जोन! यह कफन्च और मुर्दों के कफन से भी पैसे कमाता है! जिन्दा इंसान के गुर्टे भी बेज के खा जाए! अरेस्ट करो साले को! सल्यूट कर रहे हो या ठुमका लगा रहे हो? वन्स मॉर्ट! अब हमें सल्यूट करना भी यह सिखाएंगे! यह जंडा किसे लगाया? मैंने लगाया सर! उपर से तीन इंच क्यों छोड़ा? सर मुझे तीस फीट की उचाई से तीन इंच का फर्क पता नहीं चला सर! यह तो तीस फीट की दूरी से चोर नहीं दिखाए देगा! एक हफते के लिए सस्पेंड! बर गए! ख्यान से सुनो! मैं तुम सबसे कह रहा हूँ! जा चाओ पार्टी मनाओ! जूते पहनो या मत पहनो! वर्दी पहनो या सिविल ड्रेस! क्या पहनो या गांधी टो भी! मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता! मेरे और्डर्स पानना जरूरी है! और अगर कोई आर्ग्यूमेंट करेगा तो बिना वार्निंग के सीधा सस्पेंड या डिस्मिस कर दूँगा! सौ मुझरिम भले छूट जाए उसका खम नहीं! लेकिन एक भी बेगुना को सजा नहीं मिलनी चाहिए! पुलिस वाला क्रिमिनल पर भारी होना चाहिए! पब्लिक ट्रेस पर कोई भाईगिरी कर दो उससे वही के वहीं तोड़ो! जंता के लिए दोस्त और गुंडों के लिए उनसे भी बड़े गुंटे बनो! तिरंगे के सामने जुके वही सच्चा पुलिस वाला कहलाता है! पाच किलोमेटर का एरिया होता है और इतने सारे पुलिस वाले होते! फिर भी इतने सारे जुर्व! इस्पेक्टर परमाना! सर! बासे इस लॉरीज जो इस चेहर में चलती है! वाइन शॉप्स, ज्वेलर शॉप्स, किराने की दुकाने, लॉज, कॉलेज, बिजनेसमें, स्टुडेंट्स, और सरकारी अफसर, वकील, डॉक्टर्स, मुझे इन सब की लिस्ट चाहिए 24 गंटे के अंदर! डॉक्टर्स की लिस्ट क्यों चाहिए? मैं फर्जी डॉक्टर्स की बात कर रहा हूँ, गयर कानूनी गाड़ियों को शेहर में आने की कोई जरूरत नहीं है, और वहां सही जगे पार्क होने चाहिए, पबलिक प्लेस पे अगर कोई सिक्रेट पीता है, तो उसे पगड़के वहीं के वहीं उससे जुर्माना वसूल करो, सबसे जरूरी बात, और उरत पर जुम करने वाले का मूँ काला करो, गदे बेविटा और शेर में घुमाओ, लेकिन सर ये तो नया कानून हो गया, मैं कौन हूँ, नए डी सी पी, तो कानून कैसा होगा, नया, मैं पुलिस वाला नहीं, गुंडा हो, हराव खोर, हराव से लोट कर भाई, कई छोटना लगे, हाँ, राई, काली मिर्च, जीरा, मेथी दाना की सप्लाई में, पचास और सौ ग्राम के पैकेट में करूँगा, शक्तर पैकेट एक किलो के होंगे, कल माल उठा लेना, ये रहे पिछले हफ्ते के पैसे और आज का बिल, अमेशा जिसको देते ओसी को दो भाई, मेरी पोती को, भावना, भावना, जरा इधर आना बेटा, दादाजी आपने बुला है, हाँ बेटा, इनसे पैसे लेकर संभाल कर रख दो, अरे, ये शक्कर की बोरी, थोड़ी बीमाह नहीं लग रही, इसका वजन कितना है, सो किलो, दादाजी, आपने इसे चेक किया क्या, नहीं, लेकिन तोलना पड़ेगा, चलो, तोल कर सब बोरिया ऐसी ही है, अगर तुम्हारे मालिक को पता चला, तो तुम्हारी नौकरी गई समझो, जानते हो, हमको हर पैकेट पे 5% कमिशन मिलता है, इतनी सी कमाई के लिए हम दिन भर मेनत करते हैं, और तुम नुकसान करने पर तुलेओ, अपकी बार माप कर दो, आगे से चाई का पुतला बना फिरता है, भुगत तो हम रहे हैं, हम तो पैसे-पैसे के लिए मोहताज हो जाते हैं, दादा जी, बाबुजी को ऐसा मत बोलिए, हमारे घर पर सिफ महनत की कमाही आएगी बस, रिश्वत लेना पाप होता है, मा, मैंने बस-पास के लिए 100 रुपे लि पता नहीं वहां कौन सा घोटाला हो रहा होगा, रुको, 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 काड़ी साइड मे लो, विल्ली ने रास्ता काट दिया, पूजा करवाने जा रहा हूं, लोटत वक दक्षना दिया दूगा, वो सब बखवास बाद में करना, साइड में लो, डॉक्शन द यह देखो, यह क्या है, यह क्या दिखा रहा है, पुलिस वाले, बिना नोटिस दिये, रूल्स बदलते हैं, इसलिए हमने रखे हैं यह, वाइट ब्लैक और यलो नंबर प्लेट, अब तुम ही बताओ कौन से वाली नंबर प्लेट चाहिए, मैं उसे अपनी फटपटी के आ वह देखा था, वो भी होल वाली, वो वाली फोटो दिखाओ क्या, आठ बनाना आता है, अरे वह भाई हवा में नहीं, भटबटीज है, भटबटीज है, भटबटीज है, वीना आठ का आकड़ा बना आर्टियों ने मेरे को लाइसेंस दिया, क्या, अच्छा साथ बना के द अरे तिरे लेशे रव्य हाँ, आरा ये तिरे लेशे ने इसे, प्रमेशा बना आ हो, एंच आरे भी हाँ, जो खेंले हैं, अरे पानी पैंड में से, ही इह आखटा बुलता है, ये ले अरै ये पञ्जा भी पञ्जा दिखा दो तिरे को, अरे ये चक्का, ये ने वहा, ये तेरे नंबर प्लेट के चक्कर मेरा तो हुलिया बदल के रख दिया है बेटा तेरा समय बुरा चल रहा है मेरा एक हाथ की दिर गया वो तो ब्रिज पर ही गिर गया था तुने उठाए नहीं क्या तुम कौन से गरा के प्राणियों मेरे भाई रुक में लेके आता हूं अरे जनरल सिंग को तो मैंने आज से पहले मंदिर में कभी नहीं देखा पैसे क्यों घुर रहे हो तुम मुझे किसी जोतीशे ने बताया था कि हर शुकरवार को मंदिर जाओ बरना मर जाओगे इसलिए हाँ आता हूं मैं समझ गए यह शिव शंबू है ना इसे तो एक दिन सिंगापूर पारसल करके रहूंगा मैं शंबू महाराज शिप तयार है बोस आप बस आउडर कीजिए बोले तो अभी कभी पारसल करवा दूंगा हाँ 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 आज करोड़ पती है पहले रोड़ पती था इस मंदिर का प्रसाद हमेशा अच्छा बनता है तभी तो खाखा के हो गया हूं मैं बनता प्रसाद भगवान के लिए और खाते हमसाव हैं है कि नहीं एक दम सही पहचाना तुने दस साल तक इसी मंदिर में भीक मांगी है देदे मा देदे बाबा भीकु सिंग नाम था मेरा तब और अब मैं हूं जनरल सिंग समझा जनरल सिंग याद रखना उस पंडित को देखो बगवान को चोड़के गुंडे को हार पहना रहा है मुझे माला क्यों पहना ही तुम भी दल बदलू हो गया क्या ने ने बॉस है वो क्या है कि एलेक्शन आने वाले है तो इन्हें आपकी मदद चाहिए तुम दोनों को तो मैं नहीं हमिले बनाया था अब क्या है इसे भी बना देंगे अरे हां तुम्हारे वाड़ में एक ही ब्रिज है ना वहां से एक ही बस जाती है वही दूसरा ब्रिज बनवाओ तो हमारा भी ख्याल रखना चलो बहुत चलो इलेक्शन जीत जाओगे और सुंदर तुम्हारा काम कैसे चल रहा है तीक चल यात्रा पर गया है एक बंदा अब तक बिल में चुपा बैठा था पाल्यमिंट भी नहीं गया आज इतनी हमत कहां से आ गई बाहर निकलाया चलो काम खत्म करते हैं आलाद बहुत खराब है है हम क्या सुपारी लेकर खून करते हैं अगर मिशन भेल तो पैसे वापस पॉलि सार आपकी शादी नहीं हो सकती क्यों रहने के लिए इतने घर देख रहे हैं तो शादी के लिए कितनी लड़कियां देखेंगे मन पसंद करने ही मिला तो पुलिस कोडर तो आईगी सार उस दुकानदार ने यही घर कहा था देखते है क्या चाहिए आपको हम यहां घर सीपी है आप यहीं रुकिए यह सथी क्या यादे पिछले हाफ़ते पास के मोहले में दो लोगों ने पुलिस वाले बनके चोरी की थी हाँ वही लोग आए यह कहरी है दर्वासा तो बंद है ताती हमें कुछ भी करके उन चोरों को पकड़वाना चाहिए अरे मैं दादी उसमें सूचने वाले क्या बात है आईए आईए तश्रीफ लाइए यह दिखे यह हॉल है कितना बड़ा है आप यहां पर सोफा रखें उस पर बैठें चाहे तो सो भी जाए कुछ भी कर सकते हैं यह क्या स्कुरू धीला लग रहा है स्कुरू ना हाँ धीला तो है पर मैं राइट करवा दूंगी दादी मा है ओल्ड लेकिन लगती है बोल्ड ओल्ड इस गोल्ड सुना होगा ना बात फर्स फ्लोर की हुई थी आप ग्राउंड फ्लोर दिखा रही है ना असलमें उपर नीचे एक जैसा है यह ना इसलिए सोचा कि यही दिखा थे बात तो बराबर ओल्ड दुर्स करते हो ना आज दो और तो ने तूम आरेशन ने तुम्हें करते हैंаг मेशब करते हो ना अज दो आज दो ओर तो ने तुम्हें अरेस कर लिया रुको रुको पुलिस को खबर कर दी ना थालना हम्हारी बात मानिया हम अर्थ क्या हुआ अधिया कि विर्ची पॉडर डाल दिया यह क्या सब्सक्रण है अरे आईए पुलिस आप, क्या बात है पुदर मातों समाल के खुलना, अंदर तो हट्टे कट्टे मुश्टंटे हैं, बंदूप में कोली तो है ना, वो जैसे ही सामने है हमकी पिटाई करना, छोड़ा मातिक को, दुबारा किसी के घर में चोरी ना करें सराप, ये सब क्या है, आप इनको चोर कह रही है, ये हमारे नए डी सी पी है, चोर पुलिस वाला है, हमसे मिस्टेक से मिस्टेक हो गई, बड़ी वाली हमें माफ कर दीजे, पिछले हफते उस गली में ऐसा ही हादसा हुआ था, इसलिए हम घबरा गए थे, मेरी पोती को गलत साब जी हो गई, सारी, माफ कर दीजे हमें, साब जी, दर्वासा वा है, दिखता नहीं है, देखूंगा कैसे, आँखों में मिर्ची पाउडर डाल दिया है, अब ही छोड़ दिया, तो आगे बहुत बड़ा सिरदर्थ बन जाएगा, देख लेना, नया डी सी पी आपसे मिल नाम शस्ट शिवा, गाउं मलकापूर, अभी तक साथ जगा ट्रांसफर हुए, ये आर्ट भी पोस्टिंग है, किसी भी जगा तुम ज्यादा दिन नहीं टिकते, बहुत इमानदार आदमी हो, मेरे आदमियों ने बताया, तुम्हारे यहां आने से यहां पर थोड़ा क्या हो रहा है, मगर मेरे बारे में कोई कुछ नहीं जानता है, मैं जानता हूँ, तुम्हारा असली नाम भीको सिंग, उम्रह 63 साल, गाउं का नाम खलासी गंज, इस शेहर में 123 दारू की दुकाने हैं, जिन में से 116 तुमारी और जिन में से 36 गयर कानूनी है, खलासी नदी और दो पठाखों की फैक्टरियां हैं, जो शिवा कासी में है, इन सब के अलावा, चाहे जो पार्टी पावर में आए, आठ जिलो में तुम जीतने और हारने वाले MLMP को चुनते हो, तुम हो चनरल सिंग, किंग मेकर, इसके बावजुद तुम्हारी ना तो कोई खबर किस गदे ने का में रिशुद नहीं लेता, किस ने कहा था यह सब, क्या ख़ड़े क्या हो, कुर्सी दो साब को, चाहे पानी लेकर आओ, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, हाँ, हाँ, बोलो, क्या मदद चाहिए, मेरे ड्यूटी अच्छे से निभाने में, तुम मेरे काम आ सकते हैं, वो कैसे वला? यह मुझसे बिल्कुल बरदाश्ट नहीं होगा, उन्हें कहीं और ले जाओ, अगर तुम्हें यह सब मन्जूर है, तो मैं तुमसे रिश्वत ले लूँगा, मुझे खयाल से, बात तो तुम ठीक ही कह रहे हो, एकदम करेक्ट है, ठीक है, मुझे सब मन्जूर है, अरो दो दो भाई, जापको दो, लीजी, चलता हो, ए भाई, तुम मलकापूर के हो ना, लेकिन तुमने जात क्या बताई थी, वो तो मैंने बताया ही नहीं, बॉस क्या किया अपने, उसको मसका लगाने की क्या ज़रू थी आपको, अरे, मुझे लगता है, वो अपनी जात वाला है, क्या कहना चाहते आप, अरे, उसका टशन नहीं देखा तुमने, तो उसकी हर बात मानना जरूरी था क्या, उसने हम पे हुकम नहीं चलाया, प्यार से बात की, इससे पहले जितने भी आते थे, खाते पीते थे, डकार भी नहीं लेते थे, और फोर रो जाते थे, ये बंदा उन सबसे आलगी है, ये तो हम भी जानते हैं कि वो दारू की दुकाने हमारे नाक में दम कर रही है, उनको वहां से हटा के देखते हैं, हैर स्पा में स्टीम लेके मज़ा ही अलगाता है, ये नो टंकी करने से अच्छा है, जा के अपने बाल कटवा दो, तु जलना बंद कर मेरे बाल तुझसे अच्छे, इसलिए जलती है ना, तुझे पता है क्या, साड़क पिच्चर में संजु बाबा के बाल, धूम पिच्चर में जॉन बाबा के बाल, इन सभी लोगों ने मेरा इस्टाइल कॉपी किया था तुम स्टाइल ही मारते रहोगे, या जा के घर के लिए कुछ पैसे कमा के लाओगे अब क्या करू मैं, पिछले हाफ्ते जिस दूले की शादी करवाने गया था, जैसे मैंने उसका चेहरा देखा तो मेरी तो होश उड़ गए, और चोटी भी खड़ी हो गई तभी मुझे याद आया कि इस लड़के की शादी तो मैंने पिछले हाफ्ते करवाई थी, मुझे गुस्सा आया और मैंने लोटा उठा के दे हमारा उसके सिर पर, मैंने काम एक बीवी को जहन ली पा रहा हूँ और तू दो दो शादी कर रहा है, उसने एक उल्टे हाथ की म आजकल गुंडे बदबाश्णा बाहर लटकते भी यह बस के हाँ, हाँ हाँ, जब से हमारे नए डी सी पे आया है तब से सब अच्छा आई हो रहा है, अरे मेरी चेन, मेरी चेन कहा गई, क्या हो गाई? अरे बसको पूलिस टेशन लेए चलो सब को चेक करो, किसी को जाने मत देना, हाँ, मिर्ची, आइए, आइए, सब लाइन में खड़े हो जाईए शरीफ लोगों को लाइन में क्यों खड़े रहना, क्या हम चोड़ दिखते हैं? क्यों, तुमने शरीफों पे मिर्ची पाउडर नहीं फेगा था? अरे, सुनो, तुमा क्या हो रहा है? चेन स्नेचिंग के सर? पता नहीं, कितनी देर खड़ा रहना पड़ेगा वो मुझे ऐसे क्यों घूर रहा है? हाथ निकालो, जैसे हमें कॉलेज के लिए देर हो रही है, पहले हमारी चेकिंग कर लीजे ए परम, पहले इनको चेक करो लेडी पुलिस आकर इन्हें चेक करेगी, मैं नहीं कर सकता पर हमें कॉलेज के लिए देर हो रही है ठीके ठीके, जाने देन को सर, अपने ड्यूटी के बीच मैं किसी को आने नहीं दे सकता क्योंकि मैं पुलिस वाला नहीं, चोर हूँ न क्या है, तुम लोग जा सकती है पर बस चेकिंग पूरी होने के बाद जाएगी तो हम कॉलेज कैसे जाएंगे? आटो से चली जाओ पैसे? क्यों भई? कॉलेज जाती है, परस में 100-200 रुपे नहीं रखती इतने पैसे क्यों चाहिए? हमारे पास बस पास है न अगर पास गुम हो जाए तो आने जाने के लिए 30 रुपे लगेंगे और लंच के लिए 10 चावले चाह रखा है तो कॉलेज में हम इतनी सारे पैसे लेकर क्यों जाए? ठीक है, मैं पैसे देता हूँ अरे सुनो, आटो बुलाना हम अनजान लोगों से पैसे नहीं लेते कर समझ के पैसे ले लो, बाद में देते न लगता है कुछ गडबड है सर, रोज रात देरी से घर पहुंचता हूँ खाना भी नहीं मिलता, बीवी गुसा करती है कम से कम आज तो जल्दी छोड़ दो थोड़ी देर और रुखते हैं, फिर चलते हैं ना ये खुझ शादी करेगा, ना मुझे शादी के मज़े लेने देगा क्या बड़ बड़ा रहे हूँ मैं कह रहा था, शादी ना करने वाले लोग कितने सुखी होते हैं कौन हो तुम लोग, और कहां से आ रही हो सर, पिच्चर देखने गए थे पिच्चर देखने, बिना अस्बंड के, कौन से पिच्चर देगी दिल तो पागल है पैसा मर्दे तू, बीवी को अकेली लाज शो में फिल्म देखने बेचता है उसके साथ जाना चाहिए न, एक तो अपने से छोटी उमर के लड़की से शादी करता है और उसका ठीक से खयाल भी ने रखता है जब कोई बदमाच उठागन लेके जाएगा, कुछ घलत हो जाएगा, तो यहाँ आएगा कंप्लेंट करने क्यों, शेहर में औरतों की इतनी सारी आबादी है उन सब के बाडी गार्ड बन के घुमते रहे हम लोग परम सुनो, सर उन सारे पतियों को जेल में डालो, जो अपनी पतियों को नाइट शो देखने अकेले बेचते हैं यस सर, एक बार इसकी शादी हो जाएगा, फिर पता चलेगा क्या बला? कुछ नहीं सर, टॉर्ट चेक कर रहा था बच्चे, मन के सच्चे, सारी दुनिया के बेटा कान में मुत्ता नहीं ये सब क्या है जी, किसके बच्चे हैं ये? दिखता नहीं क्या, ये बेचारे बच्चे बहुत ठके और भूके हैं, इनको खाना दे दो अरे बापरे, पाप लगेगा पाप पाप क्यों लगेगा? कव! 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 दाता जी ऐसे क्यू चिला रहे? पिछले जनम में कववे थे क्या? ये क्या कह रहे हो? वो कववें को बुला रहे है ओ, कववों को खाना खिलाओ गे पर इन बेचारे बच्चो का नहीं? जुट पर जुट बोले जा रहे हो भूल गए जुट बोले कववा काटे परमपरा का मजाक उड़ा रहे हो कुछ तो शरम करो माफ करना दादाजी पर ये कववे अपने खाने का जुगार खुद कर लेंगे कहीं भी चोच मार सकते हैं इनका ध्यान रखने के लिए इन्हें बनाने वाला वो नीली छत्री वाला है ना पर इन मासूम बच्चों की तरफ तो देखो इनका ध्यान कौन रखेगा इनके लिए उपर वाले ने हमें डुटी आफिसर बनाया है तो हमें अपनी डुटी करनी चाहिए ना दादा जी, आप इन कववों को खाना खिला कर खुट के सफेद कपड़े पीले करवा रहे हैं क्या भकवस कर रहे हो? पहले ये कववा यहां पर दूद में बनी खीर खाएगा उसके बाद वो कहीं जाकर सडक पर मरा हुआ चुआ खालेगा और फिर उसके पेट में खीर को देखकर मरा हुआ चुआ कूदने लगेगा एक ही नहीं, फिर उसे आसिलिडी और गयास की तकलीफ होने लगेगी फिर वो यहां वापस आकर आप पर अपना पेट हलका कर देगा आपकी इज़र तो गई पानी में, खिलाओ को वो को अगर 500 रुपे मांगते तो वो छक मार के लाइसेंस बनवा किला था क्या कहे गए सर, रिश्वत लेनी है या नहीं लेनी, बात कुछ पल्ले नहीं पड़ी आज कल तो बड़ी खोई-खोई सी लगती है सर वहाँ पना कावनली कर दी है अरे लेकिन बस चली जाएगी, मैं उसे पहले आ जाओंगी ना कब ख़तम होगा इसका फैसला अगले महने की दस तारीक को तुमने तो कहा था एक दिन का काम ही सर आज ही काम हो जाएगा उखलो, यह क्या है उस दिन आपने वाटो का किराया दिया था, यह लीजे ए उसके पैसे, साट रुपे रुको, एक सो बीस रुपे के जेका साट रुपे क्यों दे रही हो एक सो बीस रुपे? मीटर में तो सिर्फ साट रुपे दिखाए थे लेकिन उसे रिटन भाड़ा लिया ना, मुझे उसको वो भी तो देना पड़ा मर गई, ये साट रुपे वापस देने के लिए पूरी राट जाकर मिर्ची के पैकेट बनाए है और पैसे मैं कहां से लौँगी अरे भापना, अरे भापने, मेरे बस निकल गई, अब मैं कॉलेज कैसे जाओंगी गांधी नगर, कौनसा एरिया, माधोबाद, ताने का नंबर पता हम, जी सर, इनको कॉलेज छोड़ने के बाद मुझे फोन करा, जाओ जनारदन जाओ जरा आटो का पीछा करो जी, उन्होंने तुमें फोन करने को क्यो कहा? वो क्या है न, मेरी शकल थोड़ी गुंडे मवाली की तरह है, इसलिए उन्हें शक हुआ होगा वैसे मेडम, वो क्या आपकी रिष्टदार लगते हैं? बड़ी फिकर है उन्हें आपकी? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है अब ऐसी कोई बात नहीं है, तो उन्होंने अपना हवल्दार हमारे पीछे क्यों लगाया है? मैडम, शिवा सर के आने के बाद शहय का नक्षा ही बदल गया है दिन दहाड़े होने वाली गुंडगर्दी भी बंद हो गई है अब देखिये न, आटो चले न चले, लेकिन मीटर एकदम सही चलते हैं बहुत इमानदार है हमारे नई डिसी पी मिली समझ में नी आना मैं क्या करूँ देखो तुम इस पुलीस वाले से दूर ही रहना वरना मैं काकी मामी को बताऊंगी तुम काकी मामी को बताऊं या फिर शिवा का नाम लिया वो अच्छे इनसान है बहुत इमानदार है भावना जान्दी है आज के फंक्षन के चीप गेस कौन है डेप्यूटी कमिश्णर शिवा यह क्या किया आपने आपने तो मेरा धंदा ही चौपट कर डाला पहले तो कभी एका धमा का सुनाई देता था अब ऐसा सन्नाठाय लगता मैं बहरा हो गया हूँ अरे तुझे भी बंब लगाने के अलवा कुछ सूचता है की नहीं है मैंने तुमको पैंती सेकड की पटागा फैक्टरी का मालिक बना दिया वहां शिवा काशी में और तुम यहां खंबे की तरह स्टैचू बनकर खड़े हो कुछते की वफादारी तभी होती है जब वो अपने मालिक के पीछे दो भी लाता हूँ में इसे यहां से जल्दी रवना करो औरना यहां भी पंप फोड़ देगा यह सुनाने अब जाओ यहां से जाओ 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 जब जरूत होगी बुला लेंगे नमस्ते साब नमस्ते साब इस वह डूपक की लेगा रहे है वैसे लोग पानी के अंदर दो मिनित ज्यादा नहीं रह सकते हैं वो दस बूनिट से भी ज्यादा रह सकते हैं वेल्कम शिवा, आओ, आओ, अरे ऐसे क्या देख रहे हो भाई, हैरान हो रहे हो कि मुझे कैसे पता चला कि तुम आयो, बजपन से ही मुझे यहान आने की आदत है, पानी के अंदर से ही मैं देख लेता हूँ, कौन आया, कौन गया, हाँ, ऐसा है ना कि, मैंने इसको MLA बनाया और इसको देखो, बेवकूफ ने तैश में आके बड़े-बड़े वादे कर दिये, ये करेगा, वो करेगा, वाटर सप्लाई शुरू करवा देगा, वादों का पिटारा खोल दिया इस गदे ने, अपने सीम जो है ना, स्टेज पे कुछ कहने से पहले म मुझ से पूछते हैं, मगर ये बगार पूछें, लंबी-लंबी फेंकाया, मेरा नाना पूरा होने के बाद इस शायर को पानी मिलेगा, शिवाब मुझे घलत मत समझना, मैं दोस्तों का दोस्त हूँ, पर अगर भड़ा गया तो किसी को नहीं छोड़ता, देखो, सब के पा ठीक है बोस, उसकी अकल ठीकाने लग जाएगी, ठीक है, चलता हूँ, ये कितना अच्छा बंदा है, हर काम मुझसे पूछ कर करता है, हमारे आज के स्वतंत्रता दिवस के शोब अफसर पर हमारे खास महमान है, जब से आप इस शहर में आया है, क्राइम रेट काफी कम हो ग जैसे हलवा, इससे जरा बचके ही रहना तुम, और मैं दाद देना चाहूँगा इस शहर की लड़कियों की, बड़ी हिम्मत वाली और समझ बूज वाली, इस शहर की लड़किया छाता लेके ऐसे चलती है, जैसे उनके पास कोई हत्यार, यहां की लड़किया जहासी की रान मिर्ची पाउडर से ही मुझे पे हमला हुआ था, सच कह रहा है, वो तेरी बारे में बोल रहा है, इस शहर की एक बहदूर लड़की ने मुझे चोर समझ लिया, मुझे और मेरे दोस्त को कमरे में बंद कर दिया और मिर्ची पाउडर छुड़क दिया, वो लड़की इसी वो रही, जैसे काले रंग की ओड़नी पहनी ही, वो रही, आओ स्टेज पर आओ, तुम अपनी जुबानी बता दो क्या हुआ, ए तुझे बुला रहा है, जा ना, अरे जा, जा ना, भावना, प्लीज स्टेज पर आजाओ, पुलिस डिपाट्मेंट की तरफ से वेंका अभ इनकी बहादूरी बे मिसाल है, यह बहुत ही होश्यार है, आपकी खूबियां मुझे बहुत पसंद है भावना, कहां से आ रही हो, यह हार किस ने दिया, यह हार मुझे शिवा ने दिया है, क्या कहा? मतलब दादी, यह हार भागवान शिवजी का है, शिवजी का हार है, तो जाओ मंदिर में उन्हें वापस पहना दो, ठीक है रादी बच्चों, तुम लोग वाँ क्यों खड़े हो? आव सबके साथ यहां पर खड़े रहो तो उससे पूछते हो, उसकी जात क्या है? स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षक की जात पूछते हो? यह जात बात बनाने वाले हम इंसान ही है इस हवा, इस पानी की जात क्या है? कण-कण में भगवान है, अगर उसकी जात किस दिन पूछ ली, तो खाने के बांदे हो जाएंगे तुम लोगों के क्या कर दिया अंकल, अब जो मीटा है मिलने वाली थी, वो भी नहीं मिले आज हमारा स्वातंतर दिवस है, इस दिन के लिए हमारे कई भाईयों ने अपनी जान कुर्बान की थी, आओ मैं तुम्हें उनके बारे में बताता हूँ ये देखो, जानते हो ये कौन है? हाँ मैं जानता हूँ, पुलिस इने ढून रही थी ना? पुलिस ढून रही थी? इस विरबपन ने ही हमारे सूपर स्टार को अगवा किया था आज कल के शैतान बच्चे एक महान इंसान को विरबपन कह रहे है चा होगा इस देश का? आज अगर ये जिन्दा होते तो ये सुनकर दोबारा मर जाते ये ओ नेता जी, लगता है कोई नई पार्टी बना रहे हो, हमें भी ले लो मैंने कब कहा कि मैं पार्टी बना ला? अला रंग भी रंगा जंडा लगाया, आसपास लोग जमा कर लिये हाँ, बात तो तुने सही कई, आज कल कोई भी जंडा लगा के भीड कठी करके पार्टी बना लेता है आपका पीके बनूँगा, पार्टी का सेकेटरी बनूँगा और पार्टी का प्रचार भी करूँगा सब कुछ सेकंडरी बनेगा तो, उसके पैसे एड़वाच में ले, ये बेचारे बहुत गरीब है, आप लोग इनका चोरी हुआ सामान ढून दीजे न, आप ये क्या कह रहे हैं, हम तो अपना काम करी रहे हैं न, क्या कहा था आपने, चार सोने के कंगन और एक लाख रुपे नकद, इतना सब कुछ कोई घर पे रखता है क्या, आपको इतनी भी अकल नहीं है, इनकी चीजे ढून दीजे, अरे वही तो कर रहे है, अब आप हमें सिखाएंगी क्या हमें क्या करना है, ला परवाई करो तो मोर भुखते हम, अजा सुनो, नाम क्या बताया था आपने, नारायन, ये सब कैसे हुआ, मुझे नहीं पता, ओ, इतना कीमती सामान घर पे छोड़कर, पूरी फैमली पिच्चर देखने गई थी, क्या, अलो, शीवा स्बीकिंग, अलो, मैं भावना बोल रही हूं, कौन भावना, आपने जैसे ओटो का किराय दिया था आप वो भावना, अच्छा, मिर्ची पाउडर, क्या बात है, कैसे हुई चोरी, सब दर्वादा तोड़कर अंदर गुसे, पॉलादी रोड से निजरोडी उंगलियों की निशान ले लिए, पुलीस के स्टिंफर डॉक्स आते ही होंगे से, हलो, परम सुनो, मुझे उन चोरों की लिस्ट चाहिए, जो आयन रोड यूज़ करते हैं, एक मिनिट सर, हाँ बोलो, सती, शाहू, मंगेश, कुमार, अनवर, मार्शल, डेविड, परमेश हलो, सर, सारे चोरों को पकड़ लिया है, बस एक मार्शल डेविड मिसिंग है, डूंड़ा उसे, मैंने सारे जिवर इसकी शादी के लिए जोड़े थे, अगर नहीं मिले तो, मैं इसकी शादी नहीं कर पाऊँगा, आप लोग हिम्मत से काम लिजी, रोह ये मत, सर, चोरी म खुदकुशी कर लेंगे, सब के बयान लेलो, हाँ, और हम लिया आए, ये लीजे, सर, ये लीजे, आपकी अमानत, देगे सब चेक कर लीजे, अरे, ये क्या, आप मेरे पिता समा, आप मेरे पैर कैसे छूशे, आप हमारे परिवार के लिए भगवान बन के आये, स्टेटमे अपने बहुत होशारी से चोर को पकड़ लिया, मुझे आप पर गर्फ है, बस थोड़ा अपनी पेट की चर्वी कम कर लो, वरना चोर के पीछे भागो के कैसे, क्या हो गया, सफेदी के चमकार, कहा जा रहे हो, टेस्ट मैस खिलने जा रहे हो, क्या, विजे राज, हमारे य तो वो उनकी मिली बगट है, तुम जैसे लोगों की तो, तुम इनकी क्यों वकालत कर रहे हो, फुमने वाले कुत्ते को भी एक दिल लग जाता है, चोर पकड़ने में, तो इन्होंने एक घंटे में कैसे कर दिखाया, अरे, हमारे कानून के हाथ बहुत लंबे है, और भाई, पुलिस को खबर हो गई है, शिवा यहां आता ही होगा, ए, हम नहीं डरते किसी शिवा से, अगर दस लोग मिलके कुछ करेंगे, तो बड़ा जुर्म होगा, अगर सौ करेंगे, तो वो हिंसक बार्दात होगी, यानि कि जबरतस्त मुढ़ेड होगी, आने तो पबली को परिशानी नहीं होने चीए, भीड को यहां से अटाओ, हमारे जात के एक आत्मी की मौत होगे, इंसाफ चाहिए हमें, उस केस की चार्च हो रही है, पर्मिशन के बिना भीड कठा करना खैर कानूनी है, यह हमारा शहर है, हमें पर्मिशन की ज़रत नहीं, आखरी वारनिंग दे रहा हूँ, फौरान इया से चले जाओ, अगर नहीं गे तो क्या करोगे? लाठी चार्च करोगी, एट पंधर फिकोंगे, हम नहीं भागेंगे, जो चाहे कर लो, हम यह से नहीं हटेंगे, भीगोंआगे, हम één तो, हमने ए शिवा तू पुलिस वाला या गुंड़ा है मैं इतना बेवकुफ नहीं हो के बिना लाठी या इट पत्तर के तुम लोगो जबात करने चलाओं मैं इतना पागल भी नहीं के पैर पे गोली मारने के लिए कलेक्टर के ओर्डर का इंतजार करो अपने डिसिजन खुद लेता है ये शिवा ए शिवा तू पंगा ले रहा है हमसे या करेगा तू तू मारेगा तो मैं भी मारूंगा बसे जलाएगा मैं तुझे जला दूँगा तू मारेगा तो मर्डर के लाएगा हम मारेंगे तो इंक्वारी कमिशन बैटेगा उस कमिशन को कैसे जवाब देना हम जानते हैं अगर लड़ने का इतना ही शौक है तो सरथ पर जाकर दुश्मनों और आतंकवादी उसे लड़ो शेर में फसाद करके पब्लिक को डिस्टब मत करो ए शिवाद तुम जानते ने किसे पंगा ले रहे हो हमारी जाच से उलज़ने की गल्दी कर रहे हो तु ए जाधिवाद धाशावाद रंग बेद और कटरपंद की वज़े सारी लड़ाईया होती है तुम जैसे लोगों की वज़े साही फसाद होते हैं लेकिन मेरे रहते अगर कोई भी गड़बड़ी की, तो घुटने फोड़ दूँगा, याद रखना पूरी टोली को निस्तो नाबूद कर दूँगा, मैं पुलिस नहीं, गुंड़ा हूँ सर, ये बात मेरी समझ में नहीं आई, मैंने तो सौब आदेंगी, तू कौनसी बोल रहा है, वही, हम गुंड़े हैं या पुलिस वाले, हमें छोड़ो, हमें छोड़ो, बेवकूफ काई के, क्या है ये, इतनी सारी जड़ी पूटिये डालने की क्या जरूँ थी, भाप नहीं, जहर है ये, मैंने तो बस दवाई डाले थी जो आपको, मार डाले, नहीं, जुखाम को मारे, ये इसे ही कहा, आज मैं तेरे खाने में जहर डालूँगा, सर से उपर जाएगा, बस, आज उसमें उस जात को ललका रहा है, कल वो हमारे साथ भी ऐसा कर सकता है, क्या रहे, क्या देखो तब हम यहीं होते हैं, क्योंकि ये भीडबान का टाएंगे, भीडबान का, या लड़की के आने का, क्या वरा, मैं कह रहा था, सुबह हम यहां खड़े होते हैं, और शाम को सड़क के उस पार, क्योंकि सुबह उधर धूब होती है, शाम को इधर होती है, इसकी वज पीछे देखो! पीछे देखो! ले जाओ इसे! PCP सहाब पर हाथ होदाने की हिम्मत कैसे हुई तेरी? इसे थाने ले जाओ! और बार बार कर भूख खुरवा विसका! ले जाओ! और लंज के लिए दही चावले चाह रखा है, तो कॉलेज में हम इतने सारे पैसे लेकर क्यों जाएं? ये लीजे, आपका टिफिन! चाहे जो हो चाहे लगाए शिवकार तिलक ही लगेगा इस पे! शिवकार तिलक लगे! खामोश! ये मंदिर है या मच्छे बजार? बात ये है कि हमने अपने मंदिर के लिए एक हाथी खरीदा है! हाथी खरीदा है? शाबाश! आप क्या इसकी सूंट उठा उठा के इससे भीकमंगवाओगे? अरे वो बात नहीं है तो फिर क्या है? बात ऐसी है कि अंदर एक भगवान विश्नु का मंदिर है और एक शीव शम्भू का! ये तो सब जानते हैं! बिल्कुल जानते हैं! माते बर विश्नु का तिलक ही लगेगा! नहीं नहीं ललाट पर शीव का भस भी लगीगा! आप ल पहले ये बताओ तुम किसकी तरफ हो? उनकी तरफ या हमारी तरफ? आटी जी! मेरी एक बात ध्यान से सुन लो! विश्नु भगवान और शिव भगवान मेरे दिल में है! मैं शिव भगवान का रुदराक्ष पहनता हूं और मात्य पर विश्नु भगवान का तिलक लगाता आप लोगों का तो मुझे कुछ पता नहीं पर मैं यहां से रफो चक्कर हो रहा हूं क्योंकि अब यहां थी बहुत ज़्यादा पॉट्टी करने वाला है! अब यह सोचो कि उससे साफ कौन करेगा? बेचारा जनरल सिंह का सीधा उल्टा हाथ सब है! लड़की इतने खुबसूरत थी कि इसकी नियत भिजल गई क्या करें? अगर तेरी बैन होती तब भी तू ऐसी ही बात करता? यह शिवा! ले जा इसे! मुझ संभल के बहुत कर समझ गया ना? मुझे लगा था कि आप शरीफ और इमानदार हो लेकिन आप ने उस रेपिस को छोड़ दिया हम देख रहे हैं क्या देख रहे हैं सर आप जिन्दगी तो मेरी बहन की बरबाद हुई है सर बड़ी उम्मीद थी हमें आपसे हो गया तुम लोगों का सुनो अगर मैं उसे तुमारी पूरी फैमिली को बरबाद करतेगा तो हमें चुप-चाप सहना पड़ेगा कुछ वक्त के लिए आप लोग केरोसिन के लिए राशन की लाइन में फिल्म देखने के लिए भी खड़े रहते हो ना लाइन में तो इंसाफ खड़े-खड़े कैसे मिलेगा जब कोर् पुलीक के हवाले कर देना चाहिए और कहना चाहिए कि पथर बर्साओ इंपर वो दिन आएगा और मैं खुद तुम्हें हत्यार दूंगा उस वक्त तब तक अपने जजबात काबू में रख़े चीवा चलो तुम्हें बहुत ने बुला है उनसे को मैं बात में अभी चलना कर समझाए या अपना कुटा तुम्हेरा चमचा कर मुझे और देता है अपनी खुदारी पर मुझे नाज है उससे बढ़के कुछ नहीं जो पैसे तुमने मुझे दिये वो तुमारे गुनाहों का जुर्माना था उसके वज़े से यह मत समझो कि तुमने मुझे खरीद लि समाज लेना वो डी सीपी हमें इतना सुना कर गया और आप कुछ बोले ही नहीं अब ये पक्का हो गया वो अपनी ही पिरादरी वाला है देखा नहीं जब वो चिला रहा था तो उसके कान कैसे लालम-लाल हो गए थे उसने इज़द का कश्रा कर डाला और आप उसकी लाली मा देख रहे हूं मैंने उसे बुलाया था तुने हिकड़ी दिखाई और मुसीबत बुला ली शिकार से पहले शेर भी दुबा क्ये बैटता है फिर चलांग लगाता है ये यहां क्या कर लिया है जीप्रों को सर इस वक्त आप कहा हो कमिशनर के ओफिस जा रहा हूं क्यों वो मिर्ची पाउडर वाली लड़की पाद उसका क्या काफी देर से बस्टेंट पर खड़ी है आपने बुलाया था नहीं तो लेकिन मैं पहुंचता हूं और कमिशनर से मीटिंग उनसे बाद में मिल लूगा न यह तो गया काम से प्यार के चक्कर में अच्छे अच्छे भटक जाते हैं फिर हमारे साहब कैसे बच सकते हैं चल रहे हैं यहां क्या कर रही है? मुझे आपसे कुछ बात करनी है क्या बात करनी है? आप पिछले चार दिनों से कहां थे? सीम के काम से दिल्ली गया था क्यों? अरे रोकियो रही हो क्या हुआ? मैं जब तक आपको देखने लेती मुझे चैन नहीं आता कैसे काम में मनने ही लगता है ऐसा क्या? तो आपसे तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी यहां वो क्यासे? शादी के बात तुम मेरे साथ ही रहोगी ना? आप मुझ से शादी करेंगे? सची? बिलकुल सची में सर मेरा बेटा गाड़ी चला रहा था और वो साइकल वाला खुदी बीच में आया इसमें मेरे बेटे की क्या गल्दी हमारी मदद कीजिए उसके लिए 40 लाग लगेंगे आप सबको मेरे शादी की जल्दी क्यों है? अगर मैं आप सबको बोजी लगती हूँ तो बता दीजे मैं नदी में कूद कर किसा खत्म करती हूँ? बक्वास बंद करो उसकी जरूरत नहीं, उनको भावना पसंद है अगर बाबुजी को मन्जूर होगा तो शादी तै कर देंगे बोलो मेरी लाल मेर्चु मुझे देखने के लिए लड़के वाले आएं कहां से आया बोलो? पूर्णी से आया है जगे तो अच्छी, आसपास हरिया ली है तुम घुमने जा सकती हो लड़का पसंद आगया ना? यहां मेरी जान निकल रही है और आपको मजाग सूच रहा है वो तारीक तै करने वाले हैं तारीक तै होते ही बता देना मैं फौरान आजाओं आप इतनी जल्दी कैसे आएंगे? खिड़की से बहार देखो अब यह उठा के ले जाओ अब मुझे कोई डर नी आप आगे हैं न? सब ठीक हो जाएगा मुझे पता है मुझे शादी बिल्कुल मन्सूर नहीं देखे हम आप से किसी बी तरह से कम नहीं है मेरा बेटा आटियो ऑफिसर है हर महीने वो 25,000 की सेलरी पाता है और क्या चाहिए आपको? यह सही तो बोल रहे हैं 25,000 सेलरी है और 50,000 रिश्वत के खाता है वो यह क्या कहा रहा है? बेइमानी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है जिस घर में बेइमानी का पैसा आता हो उस घर में मैं अपनी बेटी कभी नहीं दूगा Excuse me मुझे पता चला है कि आपका बेटा under the table रिश्वत लेता है पर हम ऐसे लोग नहीं मुझे पता है कि तू मुझे से जलता है क्यूंकि कुछ सालों बाद तू ठकला हो जाएगा और महले के लड़के तुझे चंदा मामा चंदा मामा बुलाएंगे जाओ ही बाबू आप जाईए हैसे जाईए मैं कहता हूँ जाईए क्या हुआ? मेरे बाबू जीन उनसों को मना कर दिया चरो अच्छा हूँ.. चरो मैं चरता हूँ रहा है.. लेकिन म मना क्यों कर दिया? शद लड़का रिश्वत लेता है बाबू जी को इसका पता चल गया इस लग उनने मना कर दिया क्या हुआ? हवा निकल गई कोई है अरे मिर्ची पाउड़ा रास्ता कैसे भूल गई मुझे उनके घर की चाबी चाहिए उनके घर की चाबी तुम्हें क्यों चाहिए वो हमेशा बाहर खाना खाते हैं न तो मैंने सोचा कि आज घर में बना दू उनने क्या दिया कि लंच के लिए वो घर आ जाना खाना बनाने तक ही रखना और कामों में न उलग जाना उन्हें खाने में क्या पसंद है मेनू कार्ड में उपर से लेके नीचे तक हर आइटम का स्वाद लेते हैं जब ने पेट्रोल पंप बाले को पूछा कि पेट्रोल कम क्यों दिया तो उसने मुझे धक्का मारके नीचे गिरा दिया तो उस्पिटल नहीं जाना आप पहले मेरे साथ पेट्रोल पंप चलिए अरे लेकिन कितना डालू एक लिटर वों बोतल में देना मनाए सर बारेज में यह यह लिटर है कि अधा पर उसे क्यों मार रहे हो उस और इसे पूछताज करने वाला डिपार्टमेंट है ना आप उनसे जाकी शिकायद की ऐसी अगर मैं मारी करेगा तो पब्ली को पूछने का है समझा आपको बागे बागे का बागे सब्सक्राइब कर दो पूरा पेट्रोल पंप बॉस शिवा ने अपना एक पेट्रोल पंप सील करवा दिया ठतो करो तो, वभणवाओन ये सब्सक्राइब करेट। करो दो, थो करो तो एक वेस्वा जबादे खेएพरिए lean आये सर, आये वो डिप्टी कमेशनर, शायद वो घर पे होंगे सर, परम भाई ने कहा कि आपको खाने का बहुत ज्यादा शौक है, लेकिन मुझे ज्यादा कुछ बनाने नहीं आता, सॉरी, लेकिन मैं शादी की बात सब कुछ सीख जाओंगे, प्रॉमिस करती हूं, कोई बात ने, तु जो बना के खिलाएगे, मैं खालूँगा, कच्चा पक्का, जैसा भी होगा, मैं खालूँगा, ठीक है, क्या खुश्बू है, होटर से लाईगे, आप जानते हैं, मेरी सहिलियां कहती हैं कि मैं बहुत लगी हूं, को क्यों, आप इतने इमानदार अफसर हैं, सभी लोग आपको इतना चाहते हैं, ऐसा क्या, बस मुझे आपकी एक बात अच्छी नहीं लगती है, यह जो आपकी मुचों में सफेद बाल है, मैं से खीच लेती हूं, वो मेरा लक्की बाल है, एक दिन जरूर निकाल दूँगी, ठीक है, आप खाई, मैं देखती हूं, ठीक है, अब आओ ना, रुख जा, मैं देखती हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं, कौन है यह लड़की, शादी हो गई इस से तुम्हारी, यहां लड़कियों के साथ गुल्छड़े उला देखो, तुम्हें जो करना है वो करो, पेट्रोल खिलाएं, ताकि तुम हमारे वफादार रहो, और क्या किया तुम्ने, हे, जो खाना तुभारे पेट में इस वक्त है न, वो मेरी दीवई भीक के पैसों से खरीदा है तुम्हें, अगर कोई मेरे लास्ते में टांगणाएगा, तो मैं उसकी जान ले लूँगा, फिर चाहे वो मेरा भाई ही क्यों न हो, मेरे साथ होने का वादा करते हो, और काम मेरे खिलाफ करते हो, मुझको कम मत समझना, एक की जान लेने के लिए मैं पूरे घर तबाह कर सकता हूँ, अगली बार मेरे खिलाफ कुछ भी किया, तो किसी को कानो कान खबर नहीं होगी, कि तुम कहा तुम का घाइब होके, इतने छोटे छोटे टुकले कॉटकर फेकूंगा कि पैचान पुश्किल हो जाएगा, हम जा है, अब है चलो, सुनो तुम मेरे, भावना, देख, भावना, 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 हें! बॉस पेटल बॉम खुल गया क्या अगर इसी तरह चलता रहा तो हमारा धंदा चौपड हो जाएगा कई मुझ दिखाने लाइक नहीं रहेंगे उस जी सीपी को पहले दिनी सबग सिखाना चाहिए था बॉस आप बताइए हमें करना क्या है जब उस वारत को चोट लगी तो व छोड़ो मुझे मेरी बात तो सुन लो मैं बेवकूफ एक धोके बास की बातों में आगे आपने तो सारे शेहर को धोका दिया है खबरतार अगर इस तरह की बात दोबारा की जिंदगी में कभी तुमारी शकल नहीं देखूँगा तुमने इल्जाम तो लगा दिया लेकिन असलियत जानने की कोशिश नहीं की पुलिस की नौकरी सिर्फ एक धंदा बनके रहे गई मगर मैं अपने इस वर्दी की बहुत इज़त करता हूँ अपने पिता के बचनों का पालन करता हूँ आदमी चाहे किसी भी जात या धर्म कहो अगर उसने कोई गलती की है तो उसे सर्जा दिलवाने का अधिकार सिर्फ पुलिस को ही है इसलिए में ने पने बेटे को पढ़ाया और कहा कि उसे पुलिस की नौकरी करनी है बहुत अच्छी बात है पुलिस बनकर क्या वो हमारे गाव में आएगा अरे भाई पहले उसे बुलावा तो आने दो अगर उसे पुलिस की नौकरी मिल गई तो एक दिल जरूर आएगा यहां जीवा तुम्हें पुलिस की तरफ से इंटरिव्यू का कॉल आया है बेटे कैसा रहा तुम्हार एंटरिव्यू यह नौकरी में नहीं करना चाहता यह क्या कह रहे हो तुम बस ऐसे क्यों सवालों की जवाब ठीक से नहीं दिये उन्हें जवाब से कोई मतलब नहीं रिश्वत चाहिए उन्हें मुझे नहीं करनी यह नौकरी तुम्हें यह नौकरी चाहिए मगर तुम हिचकचा रहे हो कितने रिश्वत माँग रहे हैं वो पच्चिस लाक रुपे अभूजी यह सब क्या है रिश्वत का इंतिजाम जमीन का सौधा कर दिया बीस लाक में घर के लिवी रख दिया पांच लाक में जमीन और घर का सौधा करके? बेटे कुछ पाने के लिए कुछ खोना ही पड़ता है तीस साल पहले मैंने खुद को बड़ी मेहनत से पुलीसमन बनने के लिए तियार किया था मगर मेरे पिताजी रिश्वत के आठ हदार नहीं दे पाए और मैं पुलीसमन नहीं बन पाया इस तरह ना चाहते हुए भी जब मुझे खेतों में काम करना पड़ा तो बड़ी तकलीफ हुई है मैं नहीं चाहता कि मेरे जसा हाल तुम्हारा भी हो मैंने पूरी लगन के साथ अपनी ड्यूटी जॉइन की काम शुरू किया मगर मुझे क्या मिला नेताओं की दादा किरी मुझे अफसरों को मेरा रबईया पसंद नहीं है और मेरा बार बार ट्रांसफर होता रहा ये क्या कर रहे हो तुमने हाल ही में पुलीस फोर्स जॉइन किया है और तुम हमसे पैसा लेनी से मना कर रहे हो नौकरी के लिए रिश्वदी थी ना अब तुम भी खाओ चलो निकलो सौरी सर आपको अपने सारे घर कानूनी कारोबार बंद करने होंगी वरना मैं सख्त पदम उठाओंगा अरे देखे बोल देता ना बोज ने भीजवा है सर मैंने उसे कहा था लेकिन वो नहीं माना हट रुक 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 सार आई आई करक्या कि अ चटी बहके अ हुआ हा अगा अक बाल Exam हुआ हा इसे नही इस नहीं है अरे भाई, तीर बिना धनुष किस काम का? पॉलिटिक्स बिना गुणागर्दी के चल सकती है क्या? नहीं चल सकती, वो तुम्हारी निगाहों में घलत हो सकता है, मेरी नहीं, छोड़ दो उसे जमानत के पेपर्स लाए हो क्या? पॉलिस ओफिसर तुम हो, भूल गये क्या? संडे को जमानत के पेपर्स नहीं मिलते पेपर कल दे दूँगा, उसे अभी छोड़ो एफ आयर तर्च हो चुकी है, बिना जमानत के नहीं छोड़ सकता अरे तो कॉलक्सी बड़ी बात है, भार कर फेखो उसे तेरी तो दोधागिरी करता है देखना, इसका अज़ाब ठीक नहीं होगा तुमने हमारे साब पर हाथ कैसे उठाया तुकाला कोट बेंट क्या, इसलिए बच गया परना तेरा भी यही हशर करता मैं उस अकुडू का ट्रांसफर करवा दो ट्रांसफर से कुछ नहीं होगा इसका तो वो हल करना चाहिए कि छट पठाए भी और कुछ कर भी न पाए इसको तो अब मैं दिखाता हूँ कि एक पॉलिटीशन क्या क्या कर सकता है हम विजिलेंस डिपार्टमेंट से आए हैं हमें खबर मिली है कि तुमने रिश्वत खाई है हमें तुमारी जीब की तलाशी लेनी है जानती हो मेरी इमानदारी का मुझे क्या ही नाम मिला रिश्वत खोरी का इल्जाम और सस्पेंशन मेरे बेटे की शादी में जुरू रहीएगा शिवा की शादी और हम ना आए ऐसा कैसे होगा अरे ये देखिए संधी जी की गाड़ी आ गई संधी जी नमसकार आप इधर आईए सबसे पहले तो आप शादी का कार्ड बाटना बंद कर दीजी ये क्या कह रहे हैं आप मैं कुछ नहीं कर सकता आपके सबूच को रिश्रत खोरी के चक्कर में अंदर कर दिया है ये खरती इल्जाम लगा रहे हैं आप इल्जाम नहीं सबूच है हमारे पास अगबार के फ्रंट पेज़ बे तुमारे बेटे की करतू छपी है देखिए चाहे कुछ भी हो जाए अब ये शादी नहीं हो सकती बाबुजी आप भी इन बातों पर विश्वास करते हैं अगर भगवान भी आकर मुझसे ये बात कहे तो मैं इस पर विश्वास नहीं करूँगा कभी नहीं क्योंकि मैंने अपने बेटे को जो संसकार दिये है जो शिक्षा दिया है वो गलत हो इनी सकती अगर गाहँवाले कहते हैं कि मेरा बेटा रिश्वत ले रहा है तो वो सब बखवास करते हैं क्या इमांदारी की यही सजा है इंसाफ और कानून तो जैसे दफन हो गया हैं एक इमांदार अफसर को सेट्पन कर दिया सिर्फ बहादूर होना ही काफी नहीं होता कभी दमाग से भी काम लो तूने रिश्वत नहीं डी फिर भी तुछ पर इल्दान तो लगा रहा आज के बाद तून रिश्वत लेना और उन्हीं पैसों से अच्छा काम करना अगर यहां पे सो लोग बुरे हैं तो उन्हें भूल जाओ पर यहीं जार अच्छे लोग भी तो होंगे तुम उनके लिए अच्छा काम करो रामायन में कहा है अगर भाली अच्छा होता तो राम उस पर सामने से वार करते मगर वो बुरा था इसलिए राम जी ने छुपके वार किया युद्य के नियम के अनुसारी यह गलत है मगर इंसानियत की नजर में यही सही है बेटे शिवा तेरे पैदा होने से पहले मेरे पांच बच्चे मर गए थे तू मेरी छटी ओलाद है इसलिए मैंने तेरा नाम रखा शष्ट शिवा यानि पांच प्रिद्य के बाद हुआ शिवा तेरा जन्म अब शिव की तरह संगार कर अपने शत्रों का और अंच कर दे सारी पुराइ उंका अच्छाई के लिए बुराई का नाश करना जरूरी है, बहुत जरूरी है मुझे खुद को बेगुना थाबिद करने में 6 महीने लग चैं बहुत मुश्किलों का सामना की है मैं ब्रश्टाचार और बैमानी हर जगे मौजूद है उन्हें उसूलों के साथ ठीक करना आसान नहीं इसलिए मैंने अपने बाबुजी की बात मानी और अपने आपको पूरी तरह से बदल डाना भावना मैंने पबलिक से कभी रिश्वत नहीं ली बल्कि उन करप्ट लोगों से रिश्वत ली जो पबलिक को धोका दे थे मैं जो रिश्वत लेता हूँ उन्हें अच्छे कामों में लगाता हूँ इनसे जो भी पैसा लिया खुद पे कभी खर्श नहीं किया चलता हूँ अरे हम उनसे उची जाट के है वो हमारी बराबरी का नहीं है फिर भी तुमने ऐसे गलती कैसे का लिए वो बहुत अच्छे इंसान है अभी उम्र है क्या है तेरी जो तो इस तरह की बाते कर रही है अब उसे फोन बर बात करके देखिए ना चोप रहो तुम इसलिए मैं तुमसे कहता था कि बेटी पर नजर रखो वो कॉलिज जा रही है या कई और चार रही हो बस कीजिए बिचारी छोटी सी बच्ची है इसके क्या गलती अगर आपने प्यार दिया होता तो ये घर के भार प्यार के लिए बटकती ही क्या आप उसे बात तो कीजिए क्या बात करें उनसे उनसे ये कहें कि तुम हमसे नीची जात वाले हो पता है कितनी बेज़त ही हो जाएगी आपको पारलेमेंट में होना चाहिए देखो इस पर पानी डालने से कुछ नहीं होने वाला है उस लड़के को फोन करो और उससे बात करके देखो कौफी लीजे ना शक्कर घोलने के लिए पहले कौफी को अच्छे से हिलाओ कौफी गरम है ठंडी करके पियो चुसकी नहीं पूरी कौफी गटक जाओ ये लोग तो कौफी पिलाने की बजाए कौफी पे लेक्चर पिलाने लगे हमारी बेटी एक पुलिस अफसर से प्यार करेगी ऐसा हमने कभी सोचा ही नहीं था दादी जी चोर से प्यार करती तो गलत होता क्या हमारी तुम्हारी कोई बराबरी नहीं है तो बताओ, हमारी बेटी तुम्हारे साथ कैसे खुश रही है मैं आप लोगों के साथ एक दामाद की तरह नहीं बल्कि एक बेटे की तरह पेशाओंगा, यकीन कीजे अभी ये बहुत छोटी है, कॉलेज भी पूरा नहीं किया है तो इतनी जल्दी हम इसकी शादी कैसे कर सकते हैं फिकर मत कीजी, उसकी पढ़ाई मैं पूरी करवाऊंगा ये मेरा बादा है आपसे अच्छा, अगर हम आपका ये प्रपोजल मान लें तो ये बताओ क्या आप धहेज कितना लेंगे शगुन के तोर पे आप सिर्फ एक रुपया देना एक रुपया, दादा जी ये क्या हमें चिंदी समझता है दाबाज जी, इन्हें बताईए, हम गय गुजरे नहीं है मेरे बेटे की सेलरी 25,000 रुपय है हमारी घरेलू कमाई 20,000 है जो मसालों के पैकेट बेशने से होती है और पड़ी जी हमारे दादा जी, मेरी बात है, छोड़ो ना कुछ और बात करो ना छोड़ दिया, कुछ और बात करते हैं हम आपको दिल खोल के देंगे आप मांगो कितना मांगते हो ठीक है तो पांच लाग रुपय और सो तोला सोना दे दीजिए भाई तुमने हमारी बातों को दिल पे ले लिया क्या मुझे कुछ नहीं चाहिए आपकी बेटी का साथ ही मेरे लिए काफी है मैं आपकी बेटी से बहुत प्यार करता हूँ उसे पालूँगा तो मैं समझूँगा मैंने सब कुछ पा लिया मुझे आपका आशिरवाच चाहिए बस उठिये ये हुई नवाद जुग जुग जीओ तो हमारा पहला दामाद कामचोड और दूसरा पुलिसमेन दादा जी ये क्या कह रहे हूँ ये मैं तो मजाग कर रहा हूँ आप तुम जरा समल कर रहे हैं आप शायद इस रिष्टे से खुश नहीं आप पूरी तरह से तसली कर लीजे मैं इंतजार करूँगा शिवा बेटे तुम एक बहुत अच्छे इंसान हो लेकिन हमारे खांदान में तकरीबन चार सो लोग हैं तुम ही बताओ में उन्हें क्या जवाब दूँगा चोड़िये न उन्हें चार सो को भूल जाइए एक अच्छा इंसान रिष्टेदार बन रहा है अरे श्री निवास अगर मेरा बेटा होता और आपकी बेटी का हाथ मांगता तो आप बताईए मन्जूर करते की नहीं मैं आज से इसे अपना बेटा बनता हूँ और इसके लिए आपकी बेटी का हाथ मांगता हूँ उस दिन जब मैं तुभारे पैर चूरी जुका था तो तुमने कहा था मैं आपके बेटे जैसा हूँ मेरे लिए इससे ज़्यादा खुश्ची की बात और क्या होगी आप क्या सोच रहे हो हां कह दो ठीक है जाजात में कोई भेद नहीं जाजात में कोई भेद नहीं अरे गुरुजी आप क्या सिखा रहे हो हमें क्यू बोर कर रहे हो कुछ फिल्मी कलिया खिलाओ गल्फेंट कैसे पटम वो बताओ या कोई अपनी प्रेम कहानी बताओ और आपकी कोई नहीं दो अपनी सुनादे। कुछ मर्दो वाली बाते बताईए, बड़ा सोचिये। इन बच्चों ने तो मुझे भी सोच में डाल दिया। गुरुजी, नमस्ते गुरुजी, देखिए न, मेरा बेटा इतना होशियार है, लेकिन स्कूल में उसे दाखिला नहीं मिल रहा। ऐसे कैसे नहीं देखा दाखिला, हेल्यो सर, हावर यू टुड़ी, में मस्ते। ये लड़का बहुत गरीब है, मगर पढ़ाही में तेज है, इससे दाखिला दे दीजिए। मैं इससे दाखिला नहीं दे सकता। ऐसा क्यों सर। क्योंकि इसके माबाप अनपढ हैं। तो फिर काम कीजे, पहले इसके माबाप को दाखिला दो, वो अनपढ नहीं रहेंगे, फिर इससे दाखिला दे देना। क्या अंशन बखे जा रहे हो। इसके माबाप 40 साल के हुए, तो भी वो पढ़ाए करेंगे। अगर माबाप पढ़ लेखे होते हैं, तभी वो अपने बच्चों को पढ़ा पाते हैं। तो फिर आप लोग यहां टीचर बनकर क्यों बैटे हुए हो हां। इधर हो। यहां तो हम डोनेशन बटोरने के लिए बैठे हैं। जो दे सकते हैं उनसे लो ना, यह पढ़ेगा तभी तो बढ़ेगा इंडिया, इसे दाकला दे दो। इस एक के पढ़ने से कितना बढ़ेगा इंडिया। यह पढ़कर अपने मावप का और देश का नाम रितिक की तरह रोशन करेगा और अब्दुलकलाम की तरह साइंटिस बनेगा और चांद पर जाकर आपको वहां से थैंक्यू बूलेगा। यह क्या चांद पर जाएगा, कपड़े तक तो हैनीज के पास पहनने के लिए। मेरे बेटे को दाखिला मिल गया क्या? इसे दाखला भी मिला और कपड़े भी। यह आपने केसे किया? यह अपने का स्टाइल है। विपक्षी दलवाले नेताओं ने सत्ता पार्टी को गाली दी इसके विरोध में सत्ता पार्टी ने फैसला किया है कि वो एक दिन की हर्ताल पर जाएंगे जिसके चलते पूरा शहर बंद रहेगा कोई भी जरूरी यह हमारी पार्टी का बंद है कोई भी आदमी बाहर नहीं आना चाहिए चाहे पान की दुकान ठेले वगरा कुछ नहीं खुलना चाहिए हमारे सभी आदमियों को खबर कर दो सर तेवहार के वक्त अगर दुकाने बंद होगी तो कैसे चलेगा सर अगर हम दुकाने बंद कर देंगे तो हमारा बहुत नुक्सान हो जाएगा सर ठीक है आप पुलिस प्रोटेक्शन के लिए एप्लिकेशन दे दीजे बाकी मैं समझाए ठीक है सर जेनरल सिंग का हाथ है इसमें हमें इस मामले में नहीं पढ़ना चाहिए अरे छोड़ो इन गरीबों का इतना नुक्सान हो जाएगा उसकी भरपाई कौन करेगा भाड में जाया जनरल सिंग ठीक है कोई प्रब्लम होती है तो मुझे फोन कर सर अरम यहां की क्या सिच्वेशन है जैसा आपने कहा था जैसा पूरा बंद बस कर दिया है अरे भाया हमें बंद की ख़बर तो अभार से मिली यहां की सिक्योरिटी मैंने खुद देखी है सर यहां कोई प्रब्लम ने इस तरफ इस तरफ भी मैंने चेक कर लिया है अरे तुम्हें पता है पुलिस ने गुंडों को खूब बिटा तक शिवास आ रहा है हमें किसी से ड़ने की जरूरत नहीं नमस्ते साथ अच्छा सब ठीक है ना बहुत अच्छा निया सरी है हमारे नए डीसी पी भागवान है भागवान बहुत अच्छा पारा सर आप सत्ता पार्टी के बंद के खिलाब जंदा को प्रोटेक्शन देंगे जरता इस वक्त मेरे लिए किसी भी पार्टी से इंपॉर्टन्ट है अगर वो नहीं होता तो आज हमारी दुकाने बंद होती खिलाब गए तो क्या अंजाम होगा अगले शुकरवार शिवा के शादी है उस वक्त सारी पुलिस फोस उस शादी में लगी रहेगी उस दिन हम दुकानदारों का अपना असली रंग दिखाएंगे उनकी लाशों को टीवी पर दिखाना चाहिए बॉस क्या प्रथा बनाई हमारे लोगोंने पुराना समान जलाओ और अच्छी दुआएं पाओ पलूशन की बारे में ज़रा भी नहीं सोचते एक दिन ओजोन लियर में से होल हो जाएगा और एलियन आकर हमको होल सेल में ले जाएंगे मौसे जी यह वही चटाई ना जिस पर मौसा जी सोते हैं आप इसे भी जलाएंगी क्या यह चटाई गरीब बच्चों को देदो वो इस पर सोएंगे आपको दुआ देंगे चुपकर चल जाए यहां से अंकल जी अंकल जी आप यह आग में क्या जोपने माले हैं यह पुरा कहा बेटा अरे क्या कर रहा हो तुम यह हमारे पूरे जिले के सबसे पुराने आदमी है इने आग में डालेंगे तो पूरे जिले को अच्छी दुआएं मिलेंगी है ना रुको यह क्या कर रहे हो यह मेरे बड़े भाई अपनों की बात आई तो आये ना लाइन पर गड़ी बच्चों के बारे में सोचते भी नहीं हो का अपने नीचे रखो और मैं तुम्हारे भाई को नीचे रखता हूं यह नहीं रुक जाओ कब तक ये घिसी पीटी धुन बजाते रहोगे आज का कुछ लेटेस बजाओ ना ये दुनिया ये दुनिया नमस्ते खाना खाकर ही जाना ठीक है ना मेरा पेट ठीक नहीं है टॉयलेट में प्लेट लगाते था हूं आराम से उंगलें चाटके खाना आपने उप्वास आठी है अब फिर से उप्वास रखना पड़ेगा सार्ण के कुर्दों के मार्केट में तबाई मचा रखी है आप से कमत कीजे वो लोग दुकातारों को मेरे भी से मार रहे हैं आपके चार पुलिस वाले भी मारे गए और तो और बच्चों में भी रहम नहीं किया कुछ कीजिए सर कुछ कीजिए ठीक हाओ मेरे सार्ण सार आपने देखा उन्होंने क्या किया देखियो उन्होंने हमारे आद्वियों को बाई नालस है इन्होंने हमारे भरोसे पर दुकाने खुली थी जनरल सिंके गुंदोंने मौके का पाइदा उठाकर कितनी बेरहमी से मारा है इन्हें आउ आउ शिवा शादी के बाद मेरा आशिरवाद लेने आये हो क्या तुम्हारी वाइप ना आए रुको साले तुझे इन्सान की जान की कीमत पता है तुम्हारा नाम शिवा है तो क्या तुम खुद को इस शहर का भगवान समझने लगे किस की अजादस ते तुमने लोगों को पुलिस प्रोटेक्शन दिया मुझे किस से पूछना चाहिए मुझे से पूछना चाहिए ते री आउकाद क्या है तुझ कोई सरकार है मैं उन सबसे उपर हूँ चालिस हजार रुपली की सेलरी दो जोड़ी खाकी वर्दी और एक जोड़ी काले जूते और एक पुलिस क्वाटर चार पुलिस थाने के चालिस पुलिस वालों के मिलने से तुझे इतना घमंड इतना करने लगा है तू जानता है मेरे कंट्रोल में आठ जिले, ब्यानबे MLA और सरकार मेरी मुठी में है मैं चलाता हूँ सरकार गमंड तो मुझे करना चाहिए मैं बीस न्यूस पेपर रोज पढ़ता हूँ तुम्हे क्या लगता है पॉलिटिक्स में घुझना इतना असान है हाई कमांड ने मेरी नाक पे दम कर रखाए कि बंद का क्या हुआ कौन देगा इसका जवाब क्या तुम्हारे पास है इसका जवाब हैं तुम्ने तो मेरे नाम को मेरी इज़त को मिट्टी में मिला दिया तुम्हे क्या करता बदला लिया मैंने धिकार है तुझपर अगर मुझसे बदला लेना था तो तुम मुझपर सीधा वार करता मगर तुने उन बेगुना लोगों को मौत के घाट उतार दिया औरतों के सर फोर दिये बच्चों को तक नहीं बख्षा तुने पुलिस वालों को मार डाला अब उनके परिवार को कौन देखेगा पुलिस वालों को मरने के बाद भी सैलरी मिलती है और दुकाने खुलवा कर तुमने हमसे पंगा ले लिया समझे दंगा फसाद होगा तो मौते भी होगी उनकी मौत पर मुआवजा तो सरकार देती ही है न जब हम तुम्हे रिश्वत खिलाते हैं तो आगे पीछे दू भिलाते हो और जब नहीं देते हैं तो भोगते हो मैं भोगता नहीं हूं साले मैं काटता हूं तुझे तो मैं उसी दिन गार देता जिस दिन तु बिना इजाज़त के मेरे घर आया था लेकिन उस दिन तेरी किसमत अच्छी थी कि मेरी मंगेतर मेरे साथ थी शे तुझ जैसा कमीना अपने जूटे हैंकार के लिए मार काट और तंगे फसाद करवाता है हजारों लोगों की जाने लेता है लेकिन अब तेरी हैवानियत को खत्म करने की मैंने ठान लिये मैंने तेरे 92 MLA 16 MP 4 मिनिस्टर 40 कार 30 जीप और तेरे किंग मेकर खिताब की धच्जिया ना उड़ा दिया और तुझे भीक मंगने पर मजबूर ना किया भीकू तो मेरा नाम शिवा नहीं वो तो तब होगा जब तू यहां रहेगा यले तेरा ट्रांसफर आउडर मेरी तरफ से तेरी शादी का तोफा साथ दिन के अंदर तुझे दूसरे शहर में जाना है अपना बोर्या बिस्तरबान दे जा सिर्फ साथ दिन साथ दिन में मेरा ट्रांसफर दूसरे शहर में और तेरा ट्रांसफर उपार शुक्र है आ गया क्या हो बेटे कोई परशानी है क्या कुछ नहीं बाबुजी जाओ बेटा अंदर जाओ मुझसे नाराज हो क्या नहीं मेरा पुरा टाइम चल रहा है इसलिए आप पर इतनी मुसीबते आ रही है कैसी बात ही करें मैं तो खुद परिशान था क्यूंकि मैंने उस कमीने से रिश्वत ली थी लेकिन तुभारे आने से मेरी जिंदेगी समर गई भावना तेरे किस पत्माई लोगोंगा सालाब बात करता है बता बिटा तु किसके जैसा बनना चाहता है आलिया आलिया स्टूडेंट अफ दे एर बनेगा और मेरा भटका यानि पंडित का नाम रोशन करेगा आयान में जाकर पड़ेगा करन के साथ कौफी प्येगा और मेरे नाग भी कटवाएगा पकी बात पकी बात इस भैसे के साथ रहकर इस बचण की भी बुद्धी मोटी हो गई है उस मारकाट का जिम्मेदार कौन था जनरल सिंग के चार खास बन्दे थे वो जनरल सिंग की असली ताकत है सब कुछ खातम सब कुछ खातम कर दो प्रॉब्लम्स आइंगे पता है मुझे मैं आपको अरेस्ट भी करूँगा और छोड़ भी दूँगा उसके सारे खेर कानोनी बियर बार्स बंद कर दो बिना परमेट की बसे लॉरियां सब कुछ जब्त कर लो ने छोड़ना ने अरस करो ने ओके सार हम किसी को नहीं छोड़ेगे जाओ अंदर जाओ और ठीक से चेक करो जाओ जाने दो चेक कर लिया है इसे जाने दो रुको रुको पीचे उत्रो चेकिंग होगी सारे लॉरियां सब्त कर लो चप क्रिण से लोड़े उक करदो कर लगाओ सारेग को भीचे वुक्ल मैंग मैंग यद है यदा कुछ ये क्या कर रहे हैं? इन और तो के फोटो क्यों खीश रहे हैं? सर, कल के अकबार में इनकी फोटो छापनी इसलिए है. अरे छोड़ो ये सब. क्यों? इन सब मामलों को तूल देखे न्यूस का मसाला बनाने की क्या ज़रूरत है? इनकी जिन्देगी पहले ही नर्ट से बुरी है. तुम और बत्तर बनाने की कोशिश कर रहे हैं. जाइए, जाइए आप लोगो. साले, शरम नहीं आती. जो आज हमें आरेस्ट करने आते हैं, वो ही कल हमारी इज़त लूटने आते हैं. मगर आप उन सब से अलग हो. आपको हमारी फिक्र है. आपका बहुत-बहुत शुक्रिया. अरे परम. सर. अरे शिवा, ये सब क्या हो रहा है? तुनने ये कारवाई क्यों की? उन दुकानों के लाइसेंस नहीं थे. सभी गाड़ियां बिना पामीट की थी. मैं तो सिर्फ अपनी ट्यूटी कर रहा हूँ. मुझे तो साहब के सामने जाने में शरमा रही है. जो हालात इस समय उभरे हैं. अगर इस वक्त हम गए, तो थूकेंगे हम पर. हमारी सारी गाड़ियां जबत हो गई. दारू की दुकानों पर ताले पड़ गए. ये कलकल लंडा आकर हम पर कारवाई कर रहा है. हमें कुछ सोचना पड़े के इसके बारे में. हमें कुछ ऐसा करना चाहिए, कि शिवा पुरी तरह भास जाए. और उसे चिल की हवा खानी पड़े. पहले ये ही लोग हमें मुफ्त में चाय पिलाते थे. तुम्हारे आने के बाद चाय के भी पैसे देने पड़ते हैं. अराम का खाना बंद किया तो पेट अंदर चलागे. फिट लग रहे हो अभी. एए अपने आपको दबंग पुलिस वाला समझता है क्या? हमारे खिलाफ करवा ही करेगा तू? हमें धमकाने की कोशिश कर रहा है? निपल ले लिया क्या बोलता क्यों नहीं है? कुत्तों से बात करना मेरी शान के खिलाफ है. क्या कुत्ता कहा तुने? एमेल ले हूँ मैं, चुटकी बजाते ही तेरा ट्रांसफर करवा दूँगा. ऐसी जगा जाएगा जहाँ पानी भी नहीं मिलेगा. देख मुझे गुस्सा मत दिला, मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ. लेकिन मेरे आदमी बहुत गुस्से में, एक इशारा करूँगा ना, तो तेरा इधर ही खेल खताब. इतनी लंबी-लंबी मत छोड़, भाई मेरी हट जाएगी. भाई किसको बोला रहे? वो देख, एड कॉंस्टेबर, उम्रे में मुझे बड़े हैं, पर मुझे सर बोलते हैं, उसी तरफ वक्त आने पर तुझ जैसे गदे को, कभी भाई, कभी सूर, कभी कुटा, कभी कमीना, कभी हरामी, कभी बैमान, कभी येडा, तो कभी दल्ला भी कहना पड़ा. ये कमीने, क्या स्माइलिंग फोटो है, अरेस्ट है, वापस आते ही के इचुर्टी करूँगा, और जूरी पुलिस पर हाद दिखानानी की धारा लगा, ये मुझे अरेस्ट करेगा, इतनी हिपन, देख लेना बहान आते ही, सबसे पहले तेरा हिसाब करूँगा, कमीने, अ मैं तो तुझे सर्याम नंगा करके पीटना चाहता था, मगर उन 66,500 वोटरों को मैं शर्मिन्दा नहीं करना चाहता था, ले जाओ साले को, वो लगा कमिश्टर को, मिस्टर शिवा, तुमने पीट सड़क पर एक एमेले को अरेस्ट कर लिया, क्यों अरेस्ट किया तुमने, इन पर बलातकार का आरोप है, सर, क्या, मैंने इन पूछताच के लिए बुलाया, तो इन्होंने मुछ पर हाथ उठाया, मेरे पास इस बात का सुबूत है, सर, क्या ठीक है, कारवाई करो, ओके सर, औरत अगर सुन्दर हो तो उससे जबरदस्ती हसिल करेगा, तुझे तेरी आपकाद दिखा दी मैंने, ये है शिवास्टोई धन्यवाद बॉस, सुन्दरलाल को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, वो जेल में है अरे, कहा गए, यहां भी नहीं है मेरे कपड़े, कौन चुरा कर ले गया, उठेना, देखेना, सारी कपड़े आए बे, कौन चुरा कर ले गया पुलिस के घर से चौरी कौन करेगा, ठीक से टूड़नो रहा है, कहीं भी नहीं है, मेरी मा की दिवी लाज सारी का क्या करोगी, यहीं सूट कर रहा है, चलो स्वाई, आजा, क्यों, क्या हुआ अच्छा, तो चोर घर का अदमी है, मुझे भी उपस अच्छे, आप बहुत क क्या, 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 तुमने मुझे गाली दी, मैंने कहा गाली दी, मैंने तो सिर्फ आपको गंदा का, और यह थोड़ी गाली होती है, गंदा गाली नहीं होती, बल्कि गाली से भी गंदा होता है, क्या करें आप, चोले गंदी पपी देदा, गंदी को कहा उना पोड़ी को को निकालो घल्दी को पबकू निकालो सब को बाग शुक्ट पुछ ली सब्सक्राइब को जमानत मिल जाएगी तो कितना भी हाथ फेर मार ले उसकी जमानत नहीं होगी हमारा केस मजबूत है हम कोर्ट से 14 दिनों की रिमांड मांगेंगे अलो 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 लिबर्टी थेटर में नहीं है क्या का वो बाम तो बस ट्रेंट पा रहा है बचा सको तो बचा लुए पैसेंजिस को नीचे अधारो सारी बसेंश चेक करो सबस्कराइब से बाहर निकालो बराम सबस्थे वाहर निकालो बराम सुरोओ जिसार मुझे ये कॉल्स जाली रग रहे हैं तुम रेल्वे स्टेशन स्कूल कॉलेज में चेक करो जाकोर्ट में जाके चेक करो जल्दी चेक करो जिसार बं की खबर सुनते ही हवा टाइट हो गए क्या यह वह वाला बं नहीं है जंडू बाम है जरा पीछे देखो बहुत देर से भाग रहे हो ठक गए होगे पैरों में जरा लगा लो आराम मिल जाएगा ऐसे घूर क्या रहे हो एमेले के केस से फोरण हट जाओ शिवा वरना असली बं का विसफोर्ट होगा यह काम जल्दी करो DCP नहीं तो जंडू बाम जिलेटिन बं बं बन कर भूटेगा यस सर अलो मिस्टर शिवा आखिर ये कर क्या रहे हो तुम सारा बं स्कॉर्ट पूरी फुलिस फोर्स को शेर भर में गुमा रहे हो कितने परिशानी हो रही है पबलिक को सर फोन पर धंकी मिल था ऐसे फर्जी कॉल पर भरोसाई क्योंकि आप पहले पता करना चाहिए था ना सब को रोखो और जल्दी आफिस पे पहुंचो सर वह फर्जी कॉल नहीं था बं यहां पर मिला है पर अफसोस मैं उनकी कार को नहीं बचा पाया है इसी तरह जनरल सिंग की हुकूमत को तबाह करने में आप लोग मुझे इंडारेक्टली सपोर्ट करेंगे सर इससे पहले उसे किसी आफिसर ने नहीं ललका रहा था आपकी इस काम में हम डेरेक्टली सपोर्ट करेंगे सर क्या बात है इन्होंने मुझे इंटरकास्ट मैरेज कराने के लिए बुलाया चलो हवान दो हवान दो बजो दुलन का है और ये गधे के साथ दूसरा गधा क्या कर रहा है यही तो दुलन है गधी ही दुलहन है बेटा क्या हुआ लोव मैरेज सुना था, अरेंज मैरेज सुना था, इंटरकास्ट मैरेज भी सुना था और ये भी सुना था कि गधी पर दिल आ गया तो परी क्या चीज़ है पर ये तो मुआवरा था तुने दिल पे ले लिया शुब मुरुत के लिए नारियल फोड़ते हो, विल्ली ने रास्ता काटा तो रास्ता बदल लेते हो, बे जुबान जानवरों की बली दे कर खुश होते हो और उसका जश्ट मनाते हो, एक दिन एलियन आकर हमारी बली देगा, तब क्या करोगे? यह बजा रहे! अब उसकी ड्राइफरूट वाली बर्फिय बनाकर सब लोग प्रसात के नाम पर खाना और बरसात आ जाएगी, है ना अंधविश्वास का बाप? यह आप क्या क्या रहे है सर? जो वज़े उन्होंने बताई वो काफी नहीं है, आपने उन्हें जुलूस निकाले की परमिशन क्यों दी? जानते हो मुझ पर कितना दबाव है, वो मुझे मजबूर कर रहे हैं, उन लोगों का बाद में सोचेंगे, तुम फिलाल उनकी सिक्य पुलिशन ओफिस तक पहुचेगा, जहां पर तुम्हारी दुकान है, समझे? उस दुकान से सोड़ा बोतर सप्लाई की जाएगी, वो उनके हत्यार होंगे. वहाँ उस चौराय पर एक गोदाम है, हमें हत्यार वहीं पर मिलेंगे. जैसे ही उनको हत्यार मिलेंगे, वो हम प कोई भी प्रेस फाला फोटो न ले पाए, और अगर ले भी ले, तो उसे सिर्फ धुएं की फोटो मिलें, ओके? मुश्किल दब हो कि जब वो कॉर्परेशन ओफिस पहुंच जाएंगे, वो वहाँ नहीं पहुंचने चाहिए. हार नहीं मानेंगे हम, नहीं दरेंगे दरेंगे हम, हार नहीं मानेंगे हम, नहीं दरेंगे हम, हमें हमारा थिकार दो, हार नहीं मानेंगे हम, नहीं दरेंगे दरेंगे हम, हार नहीं मानेंगे हम, नहीं दरेंगे हम, नहीं दरेंगे हम, हार नहीं मानेंगे हम, नहीं ठीक, हमें वैसे ही करना है, जैसे सर ने का है, हेलो, थोड़ी दिर में जुरूस कॉपरेशन आफिस पहुंचेगा, हम तयार हैं सर, जैसा बता है, वैसे ही करना, हम नस्दीक आगे हैं, ठीक है सर, एमिलोस तयार रखना, ओके सर, किसको हाथ लगा रहे हो, पे अमेले हूं, ज तो फिर फायर किसने किया, किसी अंजान बदमाशने की होगी, इतनी भीड में मैं कैसे देख सकता हूं सर, मैंने आपसे कहा था कि परमिशन मत दीजे, लेकिन आपने मेरी बात नहीं मानी, अब मुझ पर सारा इल्जाम लगा रहे हैं, आल राइट, पर अब जल्दी से जल् तुम ऐसा इसलिए कह रहे हो, क्योंकि तुम्हारे खुद के रेकॉर्ड क्लियर है, तुम्हें जनरल सिंग की ताकत का अंदाजा नहीं है, मुझे उसमें कोई दिल्चस्पी नहीं नमस्ते साब, काएगा नमस्ते, मार डालो मुझे, मार डालो, उसने बेकसूर लोगों को मार डाला, अब तुम जनरल सिंग को मार डालो, ये जनरल सिंग किस चिडिया का नाम है भाई, तुने मेरे आदमियों को मार डाला, और कह दिया कि वो दंगे फसाद में मारे गए, ज कोई गवा है तेरे बस ? अच्छा। तो मैंने ञो चार राजियों में किय तो अब तू मेरे साथ करेगा ? अगर झरूरत न हो तो मैं सरकारी पिस्टोल का इस्तोल का इस्तेमाल नहीं करता खाता चाकोसे तो कोई भी काठ सकता है पिस्टॉल तो कोई भी चला सकता है दो दिन इंतजार कर ले तुम किसे बात कर रहा है पता है शुकर मना कि मैं तुझसे बात कर रहा हूँ वरना मेरा जूता भी तुम जैसे लोगों से बात करने के लिए मना कर दे पूटले पूटले तो फिर पुलिस की गोलियों को चलने से तू क्या तेरा बाप भी नहीं रोक पाए मैं अपने बॉस के लिए खुद को जला जूंगा बॉस उसने हमारी बड़ी पेशेती की, हमें कहीं मूह दिखाने लैक नहीं छोड़ा देखो जो हो गया सो हो गया, अब हमारे आदमियों को इकठा करो और इसे खत्म कर दो दंगे फसाद तो हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, इन हत्यारों ने तो हदी कर दी, मुझे तो बहुत डर लग रहा भाई मुझे भी ये सोचकर गबराहट हो रही है कि आगे क्या होगा, इतने सारे पुलिस वाले हैं तो हमें डरने की क्या ज़रूरत है, वो हमारी रक्षा करने अब मैं भी कुछ कहना चाहता हूँ, पता नहीं वो ठीक होगा या नहीं, देखो बेटा, मैं चाहता हूँ तुम हमेशा खुश रहो, हमेशा सुखी रहो, पर यहां के हाला देखते हुए मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, तुम तो ट्रांसर ले सकते हो ना, किसी दूसरे चेहर में चले जाओ पेटा, मेरी बाव समझे, आप सब जाएए, मुझे कुछ नहीं होगा, इन्हें और टेंशन मत दीजे, मैं बिलकुछ ठीक हूँ भावना, तुमने मेरी तसली के लिए ने भेजा या तुम्हें वाकई मुझे पर भरोसा है, अगर मुझे कुछ हो गया तो सबसे ज्यादा तुम पर असर पड़ेगा, अगर तुम्हें वन परसेंट भी मुझे पर भरोसा नहीं है, तो हम आज ही चले जाएंगे मुझे आप पर पूरा भरोसा है, आप ज़रूर काम्याब होंगे संधी जी, हम लोग ने कितना समझाये, मगर तामा जी नहीं माने एक बार आप कोशिश कीजिए न संधें जी, आप फिक्र मत कीजिए, मैं उसे बात कर लूँँगा पावना, तुम्हें डर लग रहा है, तुम्हें रो क्यों रही हो, आंकों में दुआ चिला गया था, बेटे तुम कहा हो, मैं मंदिर में हो, सुना तुम्हारे ट्रांसफर हो गया, कोई परिशानी ही क्या है, बेटे, कहो तो मैं आ जाओ, उसकी कोई ज़रूरत नहीं, मैं जर्फ दो दिन की बात है, मैं खुद ही आ जाओंगा, ठीक है बेटे, पर दो चेपल छोड़ा हो एप मंदिर के अनदर जाओ, पर क्यों वैसा क्या रहा हूं ऐसा कर रहा हूं जाओ, मंदिर में जाओ, बोरा चुआ, बोरा चुआ, बोरा चुआ, बोरा चुआ, पर लगी टुडाओ जरुटाओ थे ओर चलो पुराओं... भराओ है। भराओ है। भराओ है। जोड़ाओ केता। बढुखने ज साथ चलोग। बढु और किर दो में भाँग देज़ है। बढ़े लुकुम मा रखने तलो ऑढूद कादी में जाया है। अज बश्चित आएगा अज बश्चित आएगा अज जो खर फाग लाए क्यों बेर सोच रहूं के मैंने गोली क्यों नहीं चलाई सोचने के लिए दिमाग तो है नहीं मंदिर का मामला था कोली नहीं चला सकता था अगर मंदिर में फायरिंग करता तो भक्त लोग घवरा जाते उन्हें परेशानी होती तुम्हारी मयत निकलने वाली है न तो माथम का ढोल बजा रहा हूं समझे आए बढ़ए रहा हुआ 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 है आप आखिर वहां क्यूं जा रहा है शिवा ने ने मना क्या है dovगर मेरा मंद फूरा है या कर देखाता हम आखिर क्या हो रा है वहाँ आवना तुम गाओ चली जाओ पर क्यों? सिर्फ 24 गंटे की बात है और मैं तुम्हें किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहता कल शाम तक मैं भी पहुंच जाओंगा कौन-कौन जा रहा है? सिर्फ मैं जा रही हूँ संभल के जाना बेटा ठेके मा बताओ क्या हो? सर जनरल सिंग ने शिवकाशी फैक्टरी के मालिक आतिश खान से बात की क्या बात भी बता सकते हो? कुछ शोर करने के बारे में बोल रहा था जादा कुछ समझ में नहीं आया पर मुझे लगता है ये शोर किसी चीज़ का कोड वर्ड है जब पढ़ागे फूटेंगे तो शोर तो होगा कहीं ये शेर में बाम ब्लास्ट करवानी की बात तो नहीं कर रहे है चलो देखते हैं मुझे कुछ बात करनी है चलो मेरे साथ अगर वारर न नहीं होगा तो मैं जीप इनी बेट हूँगा जीप लाये ही कौन है चार खतल हुए उसके बाद दंगा फसाद हुआ इन सब में तुम्हारा हाथ है चाहूँ तो तुम्हें बारा साल की कैद करवा सकता हूँ और मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी के अभी खतम भी कर सकता हूँ डरो मत चाहता तो तुम्हें उसी दिन ठोक डालता उस दिन तुझे भी मौत के घाट उतार देता जे जिन तेरे उन तीन साथियों को मैंने उड़ाया था मगर मुझे तेरी बीवी और बच्चों का ख्याल आया इसलिए तुझे बक्ष दिया अब जैसा मैं कहता हूँ ऐसा करता जा ओके सर आज जनरल सिंग ना आतिश खान से शोर करने को का इसका क्या मतलब है बताव मुझे आपके घर में बम लगाये जाए यह क्या कह रहे हो तुम डी सीपी साब के घर में जो बम लगने वाला है वो राज साड़े दस बजे फटेगा और बम लगाने वाला सागर होटल में रुखा हुआ है सर हमें फॉरण घर नहीं बम फट जाने तो सर ये आप क्या कह रहे हैं जनरल सिंग को अरेस्ट करने का बस यही एक मौका सर वो हमारी मुठी में है एक बार आतिश खान को पकड़ लिया तो हम उसे भी पकड़ सकते हैं उससे केस कमजोर हो जाएगा वो अपने सोर्सेज लगा कर बाहर निकल जाएगा बम फट जाने तो फिर हम उसे आतंकवादी साबित कर सकते हैं और भाभी? वो गाउँ चली गई परम, बम साड़े दस बज़े भटेगा दस पैटिस को हम आतिश खान को गिरफ्तार कर लेंगे फिर मैं कमिशनर से बात कर लूँ वो किसलिए सर? बम जनरल सिंग ने लगाया ये डिपार्टमेंट को पता चलना चाहिए लेकिन कहां ये नहीं कोई मेरे बेटे को पनिशान नहीं कर सकता अगर बहु यहां रहेगी तो शिवा का सारा ध्यान उसकी सुरक्षा की तरफ ही लगा रहेगा आप सब लोग हमारे गाउं चले जाएए मेरा आप से वादा है सब कुछ ठीक हो जाने पर बहु को मैं खुद लेके आउंगा आतिश खान तुम्हें इस चहर में पहुचकर शोर करना है पॉरण पहुचो तुमने जेनरल सिंग को हाथ भी लगाया तो सियम मुझे नहीं छोड़ेगा वो मेरा खुन पी जाएगा पता भी है तुमें हमने कुछ नहीं किया और बम फट गया तब ही सियम मंपर प्रिशर डालें यह बात आमें नहीं भूलनी जाएगा यह सब तुम्हारी वज़े से हो रहा है तुमने उसके जुलूस में जो किया ना यह सब उसी का नतिज़ा है कड़े मुर्दे उखाड़ने के बज़ा है अब क्या करना है यह बताइए सभी पुली स्टेशन्स को अलर्ट कर दो सब को फोन करो यह लीजिये चाबी मैं आपके लिए खाना भेज़ देती हूँ अरे नहीं बेटी मैं शिवा के आने के बाद ही खाऊँगा हलो मैं शिवा का पिता बोल रहा हूँ वो कमिशनर के साथ मीटिंग में है कुछ बताना है उन्हें कमिशनर के साथ उनकी मीटिंग खतम नहीं हुए है शिवा सर का फोन मी मेरे पास है अच्छा उनसे कहना कि मैं गाउं से यहां गया हूँ सर आपके पिता जी का फोना है था पचा कहां से फोन किया उनों आपको कॉटर से ही था यहां माले घर से वो बोल रहे थे सर की घर पहुच गया ओन देखो मेरे बैटे के सल्सुरार वाले वहां गाउं में आ रहे है उनकी खातीदारी ठीक से करना हो जाएगी उनके खाने पिने का ठीक से खयार रखना, खास करके मेरी बहू का कोई जनरल सिंग है, उसने मेरे बैटे को परिशान कर रख था है अगर जरूरोत पड़ी तो मैं उसकी जान ले लूँगा, मगर अपने बैटे को कुछ रही होने दूँगा बाबुजी फॉराँ गर से बाहर निकल जाएे बगर क्यों? घर में बाउम है, जल्दी निकालिये के सा भूआ होरा हे आपके साथ मैं गवाही देने के लिए तेगार हूँ हाँ मैं भी तेगार हूँ यह लो एरेस वर्ल्ट केरियो आल दे बेस्ट मैंने पहले ही कहा था आपसे अब दो दिन शांत रहिए उसके घर में आपने बॉम क्यों लगाया अब वो घायल शेर की तरह दाढ़ रहा है अब तो एकी रास्ता है किसी बिल में छुपकर बैठ जाए यह वरना घसीट के ले जाएगा अगर ऐसा हुआ ना तो मेरे आदमी इस शेहर को आज लगा देंगे चनरल सिंग की लाइफ के चैप्टर में आरेस चैप्टर होना ही नहीं चाहिए ओके मैं एक बार और बात करूँगा उससे हाँ और सुनो तुम उसकी पूरी फैमिली को उसके चाचा मामा दाओ तब को भाड़ारू कैसे बॉस उन सब को तो उसने कहीं बार भेज़ दिया सब काम हो गया है अब जाओ सर कमिशनर साहब का फोन है मिस्टर शिवा एक अरजेंट और सीक्रेट मीटिंग है तुम फॉरण यहां चले आओ आट सिलों के कलेक्टर एमेले और मंत्री लोग सब आ रहे हैं तुम फॉरण चले आओ यहां पर उपर से ओर्डर हैं हलो मैं डी से पी शिवा की पत्नी बोल रही हूं घर का फोन नहीं लग रहा उनका मोबाईल ओफ है सर उनसे बात करवा दीजी सर हॉस्पिटल गए है अस्पता क्यों आपको मालूम नहीं उनके बहुत हुट हुआ है अरे उनको क्यों बता रहे हो हालो हालो वो बिलकुल ठी है यह क्या किया तुमने आधी रात हो रही बेटा तुम इस वक्त भला कैसे जाओगी नहीं मामा अगर मैं आफ़ी बस पकड़ लू तो सुबह तक बाप पहुट जाओगी आप मुझे बस टैन तक छोड़ दीजे देखो मिस्टर शिवा तुम जेनरल सिंको आरेस्ट नहीं है आपके पांच प्राइवेट कॉलेजिज है बेटर होगा आप चुप रहे हैं तो मैं इनके बारे मैं ऐसा क्यूं बोल रहे हो वारंट इशो होने के बाद भी आप मुझे उससे अरेस्ट करने से मना क्यूं कर रहे हैं अपनी पावर का गलत फाइदा उठा रहे हो हम भी जानते हैं कि आज तक तुमने कितने रिश्वत खाई हैं बताओ क्या ये जूट है नहीं हमारे पास पूरी कुंडली है इसमें लिखाए कि तुमने कब और कितने पैसे खाए हैं ये कुंडली सही नहीं है इसमें उन पैसों का इसावे जो उन्होंने मुझे दिये लेकिन उ से जमा करवा दिया था ये सही कुंडली है जनरल सिंग कोई दरिंदा नहीं है जिसके सामने खड़े हो कर लड़ा जाए घटोत कच है वो उसकी जंगाओं को पकड़ कर चीर कर दो भाग करने पड़ते हैं तब वो मरेगा यही सच्चाई है तो फिर तुमने जो कतल के 30 लाख और एक्सिडेंट के 40 लाख लिये थे वो कौन से बिल में ठूस कर रख दिये हैं? धर्म कारे के अगर कोई एक्सिडेंट करता है तो उसे जेल होती या जुर्माना होता है और वो छूट जाता है पीडित के परिवार का क्या होगा यह कोई नहीं सोचता इसलिए मैंने 40 लाख रुपे उस पीडित को दे दी मुझे हमेशा उनकी फिक्र होती है जो शिकार बनते पब्लिक का अगर एक भी रुपया मैंने खाया होगा तो मैं आप सब के सामने अपने आपको गोली से उड़ा दूँगा अगर मैं प्रस्टा चारी होता तो दो वर्दी और एक जोड़ी जूते के साथ गुजारा नहीं करता इसी वर्दी के लिए मेरे बामुझी ने 25 लाख की रिश्वत दी थी जिसका सूत मैं आज तक भर रहा हूँ क्या ये कोई जानता है वो सब छोड़ो तुम पुली स्टेशन चला रहे हो या अपना कोई अलग धर्बार लगा हूँ है समझते क्या हो तुमारे मूड और मर्दी से ये कानून नहीं चलने वाला है किस कानून की बात कर रहे हैं आप मुझरात में दारूबंदी है और उसके बगल वाले राजस्तान में दारूबंदी नहीं है एक स्टेट का कानून दूसरे स्टेट में घलत माना जाता है कुछ स्टेट्स में रेड लाइट एरिया में जाना खेर कानूनी नहीं है और यहाँ जुर्म माना जाता है हर जादी, हर स्टेट के लिए अलग कानून दिमाग खराम होगे मैंने अपने पिता कान तिम संसकार भी नहीं किया उनके कातिल को उनके कातिल को अरेस्ट करने से रोकने ये कौन सा कानून है तुम्हारे कहने का मतलब क्या है यही कि मैं उसे अरेस्ट करना चाहता हूँ तुम कुछ भी कहो पर मैं तुम्हें उसे अरेस्ट नहीं करने दूगा मुझे धमकी दे रहे मेरे बिदा की पांच उलादे मरने के बाद मैं पैदा हुआ था, शष्ट शिवा मैं उसे अरेस्ट करके ही रहूँगा उसे अरेस्ट करोगे तो खुद भी मारे जाओगे मैं आग, आग से खेलोगे तो जल जाओगे मैं अपना काम करने जा रहा हूँ जो खाड़ना है खाड़ो मेरा तुमारे दिये हुए एक-एक पैसे का हिसाब उसने हमारे सामने रखा है हम कुछ नहीं कर सकते अब अपनी जान खुदी बचालो, हो सके तो कोई छुप जाओ तुमारा फोन मत करना संभाल के सर यहां पर जन्रल सिंग की गाड़ी आ रही है ठीक है बताईए हमाले क्या ओर्डर है अरेस्ट मत करना उसे आगे मच जाने दा ओके सर घई, गाड़ी बोड़ो, चलो जल्दी बुद मोरें सर आपके पास उसका अरेस्ट वारेंट है तो आप उसे अरेस्ट क्यों नहीं करते है पूरे शहर में अफरा तफरी मचिये और हमें शाम के एडिशन में इस खबर को छापना है सर आप ये खबर छापिये के पुलिस उसे ढून रही है इसका मतलब आप पकड़ नहीं पाएं और आप मेरे पास दूसरी गन है परम्तों सर यहीं रुक्चान सर जेनरल सिर्म ने गाड़ी बदल दिये हैं मैं देख लेता हूं सर मात्रे बोल रहा हूं एमजी रोड से अब ही अब ही जेनरल सिर्म गाड़ी बदल कर हाइवी की तरफ गया है सर आगे DCP आपका वेट कर रहे हैं उनके पास फाइरिंग के ओर्डर आप लॉट जाहिए काड़ी बोलो चलो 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 पीछे चलो क्या ख़बर है सर उसे दूसरी दिशन में भेज दिया है अम इस शेर से बाहर नहीं जा सकते मैं अपने रेट की ख़दान है न वहां जा रहा हूं तुम लोग भी कहीं चुप जाओं ठीक हो सर वो अभी अभी रेट की ख़दान की तरफ गया है ठीक है मैं पहुंचता हूं किय सकत ऑब हम कुछप वो जमकर ता हो एक वो मुत था रेट कर थाए रेड़ हम सर नहीं ह झाल झाल कर दो एक कर अगड़ बनाल नगड़ आपड़ हाँ – हाँ– यह गिख से ओग ओओ ही घह और हुँ आड़ और हाँ हुँँँँद और हुँँँट और हुँँँट हुँँड़ आफ, नाफ, नाफ, नाफ. इसटर नह वो किवणा है राते हैं अ हम ऀसर आ किवक, पास को हुआ है, है रह है, हम तो दुम है, कि अ का है। यह, हम एम तो तुम है, तो ग इसके और से हाई घ है कि पन्या से विल को 두 है आओ, आओ, अरेस्ट करो, करो ना अरेस्ट मुझे, अगर तुमने मुझे अरेस्ट किया, तो तुम जिंदा नहीं बचोगे, पूरा शहर आज में चल जाएगा, मुझे एक भी खरोच आई ना, तो उन लोगों को CM के कॉल आ जाएगे, वो मुझे फॉरन छुडवा लेगे, इस दुनिया में किसी भी कोने में छुपोगे, मैं तुम्हे ढूंड के रहूँगा, और खत्म करके दम लूँगा, मुझे जब तक तुम अरेस्ट नहीं करते, तब ही तक तुम जिंदा हो, समझे, अगर तुमे अपनी जान प्यारी नहीं तो हाँ, हरेस्ट करो मुझे, मे अरेस्ट करोंगा, तो उन सब को तकलीफ होगी, जो जिंदा है, अगर तुम मर गया तो तेरा पुतला बनेगा, तेरा नाम शहीदों में लिखा जाएगा, फर तुझ जैसे और दस धरिंदे सर उठाने की हम्मत करेंगे, अभी तु भगोडे के नाम से जाना जा रहा है, प तुझे भगोड़ा घुशित किया जाएगा, पुलिस रिकार्ड्स में, इसके को तुम वही करो, जो कानूनन सही है, तु अच्छाई का नाश करना जानता, लेकिन मैं करना हूँ, पाप का नाश, और शिवा की तलाश बदस्तूर जारी है, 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 जारी